स्रीजुरु चर्न सरोज रजय निजमन उकुर सुधारी बर्नव रग बर्भी मल जस जो दायक फल चारी गुद्धीन तनु जारिके सुमिरो पवन कुमार बलबु दिवी द्यादे उमोही हरहु कले समिकार जय हनुमार ज्यान गुन सागर जय कपीस तिहु लोक उजागर राम दूत तुलित बलधामा अंजनि पूत्र पवन सुतनामा महावीर विक्रम बजरंगी कुमति निवार सुमति के संगी कंचन बरन विराज सुबेशा कानन कुंडल कुंचित के सा हाथ बजर और ध्वजा विराजे काधे मूज जने उसाजे संकर सुवन के सरिनंदन तेज प्रताप महा जगवंदन विद्यावान गुनियति चातुर राम काज करिबेको आतुर प्रभुचरीत्र सुनिबेको रसिया राम लखन सीता मन बसिया सुप्ष्मरूपधरि सियह दिखावा बिकतरूपधरि लंक जरावा भीमरूपधरि असुर सहारे रामचंग के काज सवारे लाय सजीवन लखन जियाए श्री रगुबीरह रशी उरलाए रगुपति किन्ही बहुत बढ़ाई तुममम प्रीय भरत समभाई सास्र बदन तुमरो जसगावे असकई श्रीपति कंठ लगावे सनकादिक ब्रह्मादि मुनीसा नारद सारद सहित अहीसा जमकुबेर दिगपाल जहाते कभी कोबिद कई सके काहते तुम उपकार सुग्रीवह किन्हा राम मिलाय राजपद दिन्हा तुम्हरो मंत्र विभीषन माना लंकेश्वर्भे सब जग जाना जुग सहस्र जोजन परभानू लील्यो ताही मधुर फल जानू प्रभमूद्री काहि मुखमाहि जद दिलांधी गए अचर जनाहि दुरगम काज जगत के जेते सुगम अनूग्रह तुम्हरेते ते राम दुआरे तुम्ह रखवारे होतन आज्या बिनु पहसारे सब सुख लहे तुम्हारी शरना तुम्ह रखशक काहू को डरना आपन तेज समारो आपे तीनों लोक हांक ते कापे भूत पिसाच निकट नहीं आवे महावीर जब नाम सुनावे नासे रोगहरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत बीरा संकट से हनुमान छुडावे मन क्रम बचन ध्यान जोलावे सब पर राम तपस्वी राजा तिनके काज सकल तुम साजा ओर मनोरत जो कोई लावे सोय अमित जीवन फल पावे चारों जुग परताप तुम्हारा है परसिद जगत उजियारा साधु संत के तुम रखवारे असुर निकंदन राम दुलारे अश्ट सिद्धिन वनिधि के दाता असबर दीन जान की माता रामर सायन तुम्हरे पासा सदार हो रगुपति के दासा तुम्हरे भजन राम को पावे जनम जनम के दुख विश्रावे अंत काल रगुबर पुर जाई जहां जनम हरिभक्त कहाई ओर देवता चितन धरई हनुमत से यसर्व सुख करई संकट हरे मिटे सब पीरा जो सुमिरे हनुमत बलबीरा जै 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 हनुमान गोसाई कृपा करो गुरु देव किनाई जो सक बार पाठ कर कोई छूट बंदि महा सुख कोई जो यह पड़ अनुमान चालिसा होय सिद्धिसाथी गौरिसा तुलसी दास सदाहरिचेरा कीजे नाथ रिदय महडेरा पवनतनय संकट हरन मंगल मूरति रूप राम लखन सीता सहिता रिदय बशं सुरभू पसियावर राम चंद्र कीजे रगु विर राम चंद्र कीजे पवन सुतहनु मान कीजे उमापति महादेव कीजे बोलो भाई सब संतन कीजे जैसी हराम अगर हिस्से में तेरे प्यार की जागीर होती है तो छोटे आदमी की भी बड़ी तकदीर होती है पनाहें मांगती है आके जन्नत मेरे विस्तर पे तेरे तकिये के नीचे जब मेरे तकिये के नीचे जब तेरी तस्वीर होती है आप इस शेर के अंदास से समझ गए होईंगे कि ये आदरणी परवास साहब का लिखा हुआ शेर है जिनको कि आप कई बार सुनते रहे हैं जैसा कि आप सभी को विदे थे मानस रुद्राष्टक प्रथम भाकी कथा उंकारेश्वर में दिसंबर 2002 में आयोजित हुई थी उस कथा का इंगलिश अनुवाद इंगलिश ट्रांसलेशन हुआ और उसने एक पुस्तक का आकार ग्रहन किया और वो पुस्तक जून 2007 में हस्तिनापुर की कथा में पूज्य बापु के द्वारा उसका विमोचन हुआ इसी क्रम में दूसरी कथा भगवान महाकालेश्वर की सन्यदी में मानस रुद्राष्टक भाग दो उज्जेन में 2004 में आयोजित हुई उस मानस रुद्राष्टक भाग दो कथा का इंग्लिश ट्रांसलेशन अंग्रे जी का अनुवाद अब होकर तयार है और उसने एक गरंत का आकार ले लिया है इस पूरे कारे को इन दोनों ही भागों के अनुवाद को हमारे आदरणी परवास सहाब ने संपादित किया है यह बड़ी प्रसनता का विश्य है उनका हिंदी और अंग्रेजी इन दोनों भाषाओं पर जो अधिकार है वो इस इन गरंतों के मादियम से हम जो भी पढ़ेंगे उनको वो उपलब्ध होगा वो समझ में आएगा और इस सारे अनुवाद में एक जो आध्यात्मिक संसपरश है उसकी उपस्थिती भी जिग्यासू साधकों को जो से पूरा पढ़ेंगे उन्हें उपलब्ध होगी उप्रोक्त दोनों ग्रंतों के प्रकाशन का कार श्री नंद किशोर बाजोरिया चैरीटेबल ट्रस्ट नई दिल्ली के द्वारा संपादित हुआ है आज मानस रुद्राश्टक भाग दो के एंगलिश अनुवाद मानस रुद्राश्टक पार्ट टू का विमोचन पुझ बापू के करकमलों से होना है एतदर्थ मैं श्रीरमार शंकर जी बाजोरिया से निविधन करूँगा क्वियादर्णी परवास सहाब को लेकर मंच पर पधाननी करपा करें क्वियादर्णी पर जी बाज़ादर्णी पर जीर मंच पर्वास रुझ बाजू करें झाल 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 आई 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 भरत धारी वेनु भागत जी सती असनारी बिलों अगरपदी सती असनारी रभुपती ब्रतधारी सती असनारी सती असनारी रभुपती ब्रतधारी रभुपती ब्रतधारी रभुपती ब्रतधारी रभुपती ब्रतधारी रभुपती ब्रतधारी भगवान महादेव की इस पावन स्थली में राम कथा के तीसरे दिन आरंभ में सभी को व्यास पीट से मेरा प्रणा राम चरित्मानस के बालकांड की वे दो सुत्रात्मक पंक्तियों को लेकर हम भगवान महादेव का तीसरे दिन का रुद्रा भिशेक करने जा रहा है शीव के समान रगुपती के व्रत को निभाने वाला और कौन है इस व्रत निर्वाह के कारण जिस शीव ने सती जैसी सती को निश्पाप थी फिर भी उसका त्याक किया प्रतिज्या करके भगवान की भक्ति को द्रटि करके विश्व को दिखा दिया इसलिए राम को शीव समान और कौन प्री हो सकता है यह भाई कौन है इसा जो राम के समान प्री है शीव के समान राम को प्री हो इन दो पंक्तियों के इस थूल अर्थों के साथ साथ आईए बड़ी एकाग्रता से मन बुद्धी चीत को थोड़ा अपने आप स्वच्छ करके वाकी का काम व्यासपिट करेगी थोड़ी तयारी करके थोड़े सावधान होकर इस कथा का रस्पान करें भगवान राम के साथ व्रत जिन में से माउन व्रत की कुछ चर्चा कल हुई भगवान राम के दूसरा व्रत वो है धर्म व्रत भगवान राम धर्म व्रती है और भगवान राम के इस धर्म व्रत में तीन बाते समाहीत है एक वचन व्रत एक वचनी है रागव दूसरा एक बान एक ही बान प्रान हरी लीना राम के बारे में तीन बात एक वचन एक बान और तीसरा एक पत्नी है एक पत्नी व्रत एक वचन व्रत एक बान व्रत ये राम का धर्म व्रत अंतरगत तीन व्रत है अब उसको जरा बहुत सरलता से समझने की हम सब कोशिश करें सबसे पहले तो ये प्रश्न और उठिगा कि धर्म क्या है राम धर्म व्रति हैं तो मणि माउन व्रत का तो तो फल चर्चा की वेचू पर रहना समय पर बोलना शुभ बोलना सत्य बोलना कम बोलना कितना ही काष्ट माउन हो तो भी हरी नाम लेना आदी आदी लेकिन धर्मवरत और धर्म की परिभाशाएं तो कितनी अपनी अपनी है धर्मस्यतत्वम नहितम गुहाया फिर निर्णे करना पड़ता है महा जनोग यही नगता सपन्था धर्म की विद्वित परिभाशाएं हैं लेकिन आप सब जानते हैं मेरी व्यास पीट का एक निरणाई है कि मैंने यह नहीं कोई नई बात नहीं है यह नया कुछ नहीं सब व्यास का जूठा ही बोलते हैं यह तो कुबल करना ही पड़ेगा लेकिन कुछ बाते जब अपने अनुभव की हो जाती है तो उसका ज्यादा आनंद होता है कोई बनी बनाई रसोई परोष दे रोटी बना दे बाकरी बना दे तो भुख लगियो तब उसका आनंद है ही लेकिन आदमी खुद रोटी पकाए खुद बनाए भुख हो और खुद खाए दूसरों को थोड़ा खिला करके तो उसका भी एक विशेश आनंद होता है तो मेरी इस राम कथा कि पचास साली यात्रा में पचास वर्षी करीब करीब यात्रा में आप सब जानते हैं कि मैंने धर्म को तीन रूप में देखने की कोशिश की हैं वो है सत्य प्रेम पर्मा अब राम का एक वरत सत्य वरत भी है जो कल हम उठाएंगे उसको लेकिन आज धर्म की परिभाशा में धर्म वरती राम के दर्शन में और उसी वरतों को बगवान महादेव ने बहुत भलिभात निभाया है तो ये धर्म वैसे मनु महराज को स्मुर्टी में पूछा जाए तो वो दस लक्षन बताए धर्म के दस लक्षन है लेकिन विस्तार हो जाएगा कई बार इसकी चर्चा हुई उसमें यहाँ न जाए शिरिमत भागवत धर्मरूपी विर्शब के चार चरणों की चर्चा करते हैं और इसी शास्तर न्याई को गोस्वामी जी भी उत्तरकान में लिख देते हैं प्रगट चाई पद धर्मके धर्मके चार चरण प्रगट लेकिन कली मह एक प्रधान ये न के न भी दिन ने दान किये कल्यान सत्य तप शौच पवित्रता ये भी धर्मके चरण हैं लेकिन कली यूग में सत्य कितना तप कितना हम कर सकते हैं कितनी हमारी पवित्रता है कली यूग में एक धर्म प्रधान दिखता है और कैसे भी येन के न भी दिक कैसे भी दान करो दो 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 उदारता से दान करो एक कल्यूक का परदान चरण माना गया है लेकिन उसको भी चार में से भी तीन करना है तो मेरी व्यासपीट का ये निर्णई सत्य प्रेम और करोना मुझे बार बार पुछा जा रहा है कि इस में से अभी और भी छोटा किया जा सकता है आप अपने डंक से करो मेरी रुची नहीं है मैं इसको अब सिकूड़ना नहीं चाहता हाँ आप कह सकते हैं कि प्रेम में करोना भी आ जाए सच्च भी आ जाए सच्च में प्रेम भी आ जाए करोना भी आ जाए करुणा में सत्य भी आ जाए लेकिन जरह मुश्कील है उसकी उसका प्रथक्करन करने में सुत्र ठीक से बैठता नहीं इसलिए तीन तो रखना ही होगा और हमारे यहां तिरी सत्य की महिमा है तो सत्य प्रेम और करुणा भी धर्म है पूरे दुनिया के धर्मों का सार पुर्वग्रह मुक्त होकर अपनी जीद छोड़कर अपनी कट्टरता छोड़कर उदार मन से सही रूप में कोई समझने की कोशिश करें तो यह तीन ही बात मिलेगी कौन धर्म मना करेगा सत्य के बारे में कौन प्रेम को ठुकराएगा कौन करुणा यह दिपावली के दिनों में तो यह कैसे में किसी ने किसीने एक मुझे बताया कि एक संदेश फेल रहा था कि सत्य से कमाओ सच्चाई से कमाएं करो अशेर ना दंदा में कोई ना करोड़ गया कोई ना नियु लाग गया कोई ना आम गया एक भाई ने मुझे का बापू यह शेर के वो पुरी दुनिया में मंदिक लोग ने अस्वासन बहु का कि दुनिया डूबी ने टले वांदो ने यह एक में मरा तो तो शीना पीटते लेकिन साब मरे हैं इसलिए एक तसल्य हो गए कि चलो सब एक जाहाज में डूबे जा रहा है एक बाई की मुझे चिठी आई कि बापू मैंने तीन बार आप से कथा मांगी लेकिन आप देते नहीं देते बनी गटना देते नहीं और अब देखो एक लाएक करोड और पचाहतर लाख मेरे गए आपने कथा देदी होती तो ते हूं तारी शेर बजार नू ध्यान रख हुआ रहा है यह मेरी जिम्मवारी है यह यह हुमारे महुआ में एक डॉक्टर है तो डॉक्टर का बेटा मेरे पास है बाब बेटा दोनों है बड़े अर बड़े आदर के साथ है इनिशंक सवाल ही नहीं उसका बेटा एक ओफिस खोल रहा था तो मुझे उदगाटन को कह दिया कि और इन दिनों में हुआ मैं था तो मैंने का ठीक है आओंगा फांदस मिनिट आ जाओं अब मैंने पूछा नहीं कि ओफिस किस बात क है अब मेरा भी कोई डंग दड़ा नहीं है साथ मैं मोज में होता हूं तो कोई भी उदगाटन में हा कह देता हूं फिर फस्ता हूं कि मैंने ये कहां हां कह दी पस ऐसे ही मैंने का ठीक है चलो वही मुआ मैं है चितर कुट जाते समय आ जाओंगा पांच मिनी अब बहुत जा बोल दीने तो इतने खूश होगा है मैंने का आइस क्रिम चाय पानी को कुछ नहीं मिल गया जो मिलना था बाहर गया तो फिर मैंने पूछा कि जरा बताओ उसको पूछ लो कि मुझे किस बागिला को पूछा चिमन भाई को कि कि वही किस बात का उद्गाटन किस का बोले बाप वह आपको पूछना चाहिए मैंने का मैंने नहीं पूछा तो आप पूछ लो ना बोले शेर बजार की ओफिस कर रहा है शेर की कुछ अफिस होगी मुझे तो पता नहीं उसकी कुछ लेंगे खबर नहीं क्या लोग करते होंगे तो उसका पूछा मैंना कहा है यह तो भई मैं तो शाइरी के शेरों का आदवी हूँ इस बजार वालों शेरों का आदवानी बाजारू शेर का मेरा काम नहीं है परवाज साहब के शाहिरी का कोई शेर हो तो मैं उसमें मेरा सीर हिला सकता हूँ महुच कर सकता हूँ आनंद ले सकता हूँ अब मैंने हा कह दी अब करे भी क्या और मेरे सामने तो यह बड़ा संकट रहता है कि हा बोलो फिर में हारा और दुनिया जीती तुरंत कई आब रा नहीं तो भुले बाप शेर बजार का कुछ उसका लड़का कर रहा है तो उसका उपनिंग कर दूज जाना इसको फिर से बूलाँ बूलाँ जिएको भुलाँ describe इनने का वह यह साब आप खुलासा तो करना जार मेरेख उम दरेबाप अप मना कर दे तो मैंने कहा भीया अब मुझे पर रहम कर कि मैं फिर कभी तूं कहेगा तो ऐसे वहीं से निकलो और एक मिनिट आ जाओंगा लेकिन ये मामला उद्गाटन मेरे हाथ मत करा तो वो भी समझ गया ठीक है बापो तो बोले आपका फोटा मैंने का खबरदार फोटा भी रखा तो लोग बड़े चाला के नाटकों में भी मेरे फोटा छाप देते कोई नाटक चला दे न दूसमें भी मेरे तुस्विर लगा देते कि बापो ने नाटक हराम मैंने नाटक देखा तो लेकिन अपनी दुकान चलाने के लिए मुरारी बापो का नाम कहां कहां यूज नहीं हो रहा है और ये एक मुरारी बापो के नाम से भी काम चलता है तो उसको सौपान बना कर हरी नाम में चले जाओ क्या नहीं होगा जाओ जाओंगा लेकिन ये मंदी बंदी सब समाप तो हो जाएगा ना वे तो ये मन नहीं बूलावे अमना तो तो एक भाही ने ग्रुस्त हमारे कथा के प्रेमिन बापो आपने कथा नहीं दी तो ये सा हो गया देखो इतना चला गया मैंने का आप कथा करा नहीं पाया अब सुनना शरू कर दे हमारे विनु भाही कहा कर देख बापो नहीं कथा करा भाही नहीं हम बढ़ाए कराने जाओ तो ठक जाओगे ऐसा नहीं है कराने वाला ठकता नहीं सुनने वाले थोड़े ठका देते हैं ऐसा हो जाता है थोड़ा थोड़ा ऐसा हो जाता है भाकी तो अपने परिवार की तरह सब रह करके कथा का मौज करो तो कोई शिकायत ही नहीं रहती हो सकता विश्व के सामने कि कौन? कहीं लोग क्या देख बाप आपकी कथा कराने वाले जमीन से दो फूट ओपर खबर नी मेरी कथा कराने वाले को मैं जमीन से कभी उपर उठने ही नहीं दूगा और न उठते हैं एक अहो भाव जरूर लेते हैं कि प्रभू की कथा की सेवा में हम निमीत बने हैं साहाब बाकी कौन उठ सकता है? उठ है नो तो टांटकी उपकड़ी नूपाश उपाड़ों लीचे कि नाम न ले कभी साहाब मेरी पहुच इतनी तो जरूर है साहाब कि मैं उसको संभालता तो मेरे आप आपने कभी कभी साधू जो होता है न साहाब वो कभी कभी रादेशाम उतपात का शमन नहीं करता उतपात पैदा करता साधू का एक लक्षन होता है उतपात पैदा भी करना उतपात का शमन करना वो तो साधूता हैगी शांती पमाड़े ने संत कहिए ऐसी गुजराती एक पंती लेकिन साधू का एक लक्षन है उत्पात क्रियेट करना वो कर्तुम अकर्तुम अन्यता कर्तुम समार्थ होता है जरा उल्टा लगा विद्रोही निवदन है तो कभी-कभी आप देखिएगा संत पुरुष सोच समझ करके उत्पात पैदा करते हैं लेकिन इससे पहले एक बात और भी बात आई है तो एक बात और भी उत्पात किसको कहा है उत्पात की व्यक्या है हमारा ताप, संताप, परिताप प्रासवादी शब्द में एक त्रिप करवा ताप, संताप, परिताप जब क्रियात्मक हो जाता है उसको उत्पात कहते है पितर में संताप है थोड़ा परिताप है, चिंता है गर्मी लग रही है, ताप है फिर हम खड़े हो जाते है चलो वहाँ बैठे, इधर करो, यह करो यहाँ जीना मुश्किन है, चलो छोड़कर चले जाए, यह करे, यह करे यह जब किसको मिले कि यह इस से शान्ती मिले, कहा जाए यह जब शरीर क्रियात्मक शुरू हो जाए उसको उत्पात कहते है, उछलकूद शरू हो जाए, ताप, संताप, परिताप, उजब तक क्रियात्मक नहों, तब तक उत्पात का जनम नहीं होता, कई लोग देखो, घर में, घर में जब कोई ऐसी परिस्थिती होती ना, तो बैठ नहीं पाते हैं, कभी यहाँ जाए, कभी उस कमरे में जाए, कभी सौफे में बैठे, कभी जुले पर बैठे, कभी लॉन होई तो लॉन मा जाए, नहीं तो लॉन लिद्य होई तो बैंक मा जा आपने अपने जीवन में, यह कोई महाभारत की सिरियल आपने देखी होगी, मैंने कुछ एपिसोड मुझे महाभारत अच्छा लगा था, रामायन तो मेरा जीवन है, रामायन भी बहुत अच्छा है, लेकिन इसाइद मैं बोलता हूं इसलिए मुझे देखने में जादा रू अधना दी, तब ये बिश्म के किरदार जो निभा रहे थे, वो जिस तरह अपने प्रासाद में, अपने राजबवन में जिस तरह टहलते थे, क्या करो वेजे, एक खुंखार, शेर, मानो पींजडे में बंध हो गया हो, इस तरह जैसे बिश्म इधर उधर जो गुम, उसक कहते उत्पात, पात, पर मेरे निवदन को ठीक से समझना, आप चुक जाएं तो मुझे कोई चिंता नहीं, क्योंकि सब नौंध हो रही है, रेकॉर्ड हो रहा है, साधु कभी किसी के जीवन में ताप पैदा नहीं करता है, शांती पमाड, साधु किसी के जीवन में परिताप निर्माण नहीं कर सकता, साधु किसी को संताप नहीं दे सकता, लेकिन साधु अपनी गिनती के मताबिक, अपनी अध्यात्मी की यात्रा में जब सिद्धता आ जाने के बाद, वो कभी-कभी व्यक्ति के अपने आश्रीत के जीवन में, समाज में, पूरे संसार में भी, कभी-कभी उत्पात पैदा करा लेते। इसा रामायन में लिखा है, मेरा कोई माउलिक थोड़ा है इसा, मैं कौन खेत की मूली, तलगाजरणा के खेत की मूली, उसका मुझे गवराव है, उत्पात। एक पंक्ति गाले हैं, अथश्री पंचम वेद भारत का, अथश्री महा, सब गाईए, कल हमारे परवाज साहब ने, आधा की बापु राम कथा तो कहते हैं, महावारत की कथा भी कहते हैं, मैंने अस्तिना प्रवाज साहब ने, मेनापूर में महानस महावारत किया, और आपने कल चिता की सिता की चीख और द्रवकदी की चर्चा कहकर सुंदर एक शेर बनाए, कल के परवाज साहब का गजल पाठ जो था, और आज आपने अंग्रेजी में, राम कथा को जो रुपांतरित किया जिस गरंथ को महादेव के चरणों में लोकार पित कर दिया गया, मैं और क्या कहूं, साधुवाद देता हूं, आपकी शब्द साधना को मेरा नमन, अधष्री महाद्भारत जोड़ आ था, आधष्री महाद्भारत है यही उसका title song था, ना वो? अधर्श्री महार्थ कि अधर्श्री महार्थ कता है उर्शात की स्वार्थ की परमात की सार्थी जिसके बने श्री कृष्ण भार्थ परपुर्शार्थी स्वार्थी परमार्थी सार्थी पार्थी कभी की करिश्वा देखिए शब्दों की जो जड़ी लगा रहा है कभी कता है उर्शार्थ की स्वार्थ की परमात की सार्थी जिसके बने श्री कृष्ण भार्थ आत्री शाद दिकोष्ण भूर्थ सटेव सार्थर सार्था ठात अि ऑत्रे है महारत पता पदर्जी महारत पता पदर्जी महारत पता पदर्जी मजाल नहीं कोई ऐसा महा काविय और महा इतियास का सरदनी नमन करना ही होगा विश्व की लेखनियों को विश्व कलमों को पोई भी निगे जाना साथ उसको व्यास मा खड़िया मा बोली बोली निद लखू पर सो सब व्यास का जूठा बोल रहा है खर्यों जो शाहिनों से भलत दो तक कलम अपनी होगी लेकिन वो तो उसको में दोबो कर लिखना होगा मुझे इस एपिसोड का वो दर्शन चित्र याद आ रहा है और काश वश मैंने देखा होगा कभी-कभी तो उसमें जो वेश्म का उत्पात दिखता है इधर जाता है इधर जाता है यह दुर्य धन मानता है यह करता है धर्म पुरूश है वेश्म गंगा का बेटा कभी सामान्य तो नहीं होसा हाँ साथ बेश्म हमारा गवरव है अधरूद है बेश्म और मजे लगता है मैं मैं कहूं की पात्र भी बड़ा बड़ा अधरूद डंक से निभाया था अधर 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 थेकर अच्छा थेंक यू सोगर अपनमजे याद दिला है कुछ बाते मेरे बनमे होती भी अधर नमारा शुरोता हो इटला बदा उत पाती चे अधर आम रोकाए नहीं यहाच बहुत सरस हो तुम्हें बहुत सरस बेज जना गुजराती ओं यह बहुत सरस कोई ने खबर नो तीले हो इमानस्तना नाम नितम्हें बहुत धन्यवाद कौन अताई है अवेल अच्छ तारी स्मृतिये मारी विश्मृति करावी दितित्यार आम यह गणी छूट आपी से नहीं आप परिणाम मारी व्यास्पीट भोग वेज अनेक अर्थो मा कौज उदार तानो गेरलाव नलो अस्तित्व बड़ा क्रिपालू है व्यास्पीट बड़ी उदार और क्रिपालू है लेकिन ध्यान रखना आपका दाईत्व भी है मैंने तुम्हें बहुत पाला है एक मा की तरह तुम लोगों को पाला है मैंने कम प्यार नहीं किया कम ममता नहीं दी कम महबत नहीं की मेरे जन समुह को क्या आपका कोई दाईत्व नहीं मेरी कोई शिकायत नहीं है मैंना आपसे बेख मांगता हूँ आपका धर्म आपको याद करा रहा है अधर्श्री महारत कथा अधर्श्री महारत कथा नहीं करता है पुरुशार्ग्यकी स्वार्ग्यकी परार्ग्यकी साल्थी वर्श्री महारत कथा नहीं है कुछ लोग मेरे साथ साथ मेरी व्यास पीठी यात्रा के साथ मेरे मन की बात समझ लेता है अच्छा भीटा गुण्वंद भी ऐसा कर लेता है एक शेर है गुरु के समान चेला नहो तो किसी का अपराद बपराद नहीं देखना है लेकिन एक कमी महसूस हो जाएगी ना हर लोग गुरु चाहता है मेरे समान मेरा चेला हो मेरा तो कोई चेला बेला नहीं है इसलिए कोई चिंता नहीं है कोई शिष्य नहीं है सब शुरोता है सब शने ही है एक शेर था बाप की पीडा कब होती है और जब बाप के अनुकुल बात होती है तो बाप बहुत खुश होता बाप की चेतना खुश होती है चस्मा भी गया जो से लोग काड़ छे न तुमारे पास अब नहीं जरूब पर पूरी उम्र मेरे बाप को एक प्रकार की शिकायत रही पाविश्पाठक का शेर उम्र एक शिकायत मेरे बाप को रही कैसा भी हो ये बेटा मुझ पर नहीं गया कैसा भी हो ये बेटा मुझ पर ऐसे गुरू को भी एक गुरू को तो अध्यात्म जगत में कोई शिकायत नहीं होती लेकिन एक कभी मानव भाव में आ जाता है गुरू तब उसको मन में एक चुभन हो जाती है कि मेरा आश्रित मेरे पर नहीं गया अध्या ऐसा होता है तनहाई का जहान से अभी डर नहीं गया मुझे उसने टेलिफॉन पर सुनाया था कि बापू पर इनंदन और दो शेर सुन लीची एगर जैने का कि दिला को लिखवा देना तनहाई का जहन से अभी डर नहीं गया मुद्दत हुई में अपने ही घर नहीं गया यदगत्वान जनम बिता दिये लेकिन अपने घराने में नहीं पहुँचे संपर दिया है कितने जनम जनम की आत्रा लेकिन जहां से निकले हैं वहां पहुँचे नहीं इस अध्यात्मिक अर्थ में उसको लेना इस शहर में बीची है जरूरत की सुरंगे जरूरत आवशकता हैं इस जिंदगी में जो हुमारी मांगे हैं इस शहर में बीची है जरूरत की सुरंगे जिंदग कोई यहां से बच्कर नहीं गया कौन जरूरत मुक्त है सले सबको अपनी अपनी जरूरत की सी को यह चाहिए बेटा मुझ पर नहीं गया अकसर बेटा बाप पर जाता, वो ही रास्ता, वो ही मन्जिल, वो ही है रहनुमा फिर भी, वो ही रास्ता, वो ही मन्जिल, वो ही है रहनुमा फिर भी, कि नजाने क्यों सफर में लोग नक्षे साथ में रखते हैं बात तो यही है पुनरपी जननम, पुनरपी मरणम, पुनरपी जनने जठरेशाई, तो अथ श्री निलेशने मेरे कहने से पहले शो फुक वाजया, इसलिए मुझे याद है सेवा कहीं प्रकार की होती है मित्रो, मेरे भाई बहन, बाप, किसी सदगुरू यदी पैर दबाने दे और आप उनके पैर दबा दो, मीठा खाखा कर उसको डाइबिटिस हो गया हो, वो भी सेवा है, कोई चरण धुन्वाय दे, चरण दोलो, सेवा है, कोई पुझा कराने दे, कर लो, सेवा है, कोई जरूरत है, आपने उस जरूरत पूरी कर दी, सेवा है, आपको कोई काम सौपा की, जाओ ये करो, ये संदेश देआओ, दो मुर्खों ने टेलिफोन फेंक दिया, सेलफोन फेंक दिया, किसे ने पुझा क्यों, के खर्चे वाला काम है, हम प्राचेइन व्यवस्था शरू करें, कभूतरों के गले में चिठ्थी रख करके संदेश बेंगे, टेलिफोन बेल फेंक, आपके पहंक आईजाद मांड आईजाद मांड़ाए, उसे प्लेन है, उसने अपना नोख फेंक दिया, उसने अपना फेंक दिया, कभूतर पक्ड़िया, अब एक दुसरे को संदेश बेजने के लिए, कभूतर पकड़े, उसके चिठीले कि मैं परसौ आने वाला हूँ, कभूतर, संदेश बहा का है नं, कभूतर बरियों जाता है、「 फिर वो भेजता है किस जरूर में गर पर ही हूँ का एक दिन कभूतर बिना संदेश आया कोई संदेश ने तो उसको लगा कि बिना संदेश कभूतर की तो उसने दूसरे का तेली फोन ले जराइक फोन करने दो, तो उसने उसके मित्र परपहन किया कि उसको संधेश दो, कि깃बूतर बिना संधेश आय कि उसके मित्रे को तेली पोन खुद संदेश लेकर जा कोई गाप काम कराया कि भी जा तू ये लेकर जा ये कर ले सेवा कहीं प्रकार की होती है मन से तन से धन से वचन से उपकरणों से लेकिन सबसे स्रेश्ट सेवा वो है अपने सदगुरु की इच्छा जानकर काम करना सदगुरु को इच्छा होती ही नहीं यदि उनमें इच्छा प्रगट जैसे कृष्ण को मन नहीं है लेकिन रास के कारण कृष्ण ने मन कुबूल किया है सदगुरु को किसी से कोई अपेक्षा नहीं होती लेकिन वो कभी इच्छा प्रगट करे उसी समय उसकी इच्छा के अनुकूल सेवा करना सदुगुरू की इच्छा और आश्रित की सेवा अनुकूल प्रवृत्ती इन दोनों को मिलन से आश्रित के जीवन में परमात्मा परगट होता परमात्मा को परगट करो हम क्या सेवा करते हैं लेकिन इच्छा नहीं जानते हैं सेवा करो सामने वाले की इच्छा देखो अब आप कहेंगे कि द्रद्गूरू को इच्छा होती नहीं हम कैसे देखें तो सेवा ने करो वो कहां मांग रहा है तुम्हारी सेवा सेवा कभी-कभी बोज बन जाते अब देखो मैं तो कहीं भी जाता हूँ मेरा तो आप सब जानते हैं मेरा जग कोई ले लेगा और लेने में तो तकरार होती है एक कहता है मैं ले लो एकोद वर जग तो जाते हैं तो देसे दो लेग सबस्वा0 मारू जाते हैं मोध में भी टेखो कोई लेना दे Kent बैग नादेलो के हो से बेज दू़ो एक– यह नो भी इस ध्यूरो ऊंक ढ्रून बद्भ में उतनwszy एक लिएाज अन्हारा cyclist पड़े, इन्हें दूख बढ़े, यह मुटता है, यह एक क्या है, मुटता कि सिवा और क्या है, मैंने कहीं, बहुत में देखता हूँ, कहीं लोग सब चीछ खुद ही डोना चाहते हैं, और दूसरे को दे, यह जिए खुद है, इन्हेरो केस? सबस्क्राइब निएकिकारी मरें कि,生मार बिएर फो, आइस्क्रिम आज आपके बियानः आपमाज जो हूँ, इन्हीं देखतों आपको, नो चीछ has primarily máy भीन ने क्याह एक तो तेरी मत्वाली चाल. अरे यार मांटो, तेन तक तेन भुंजी था. मैं तो विनोत कराऊँ, उसका भाव होता है, सब काम करने, सालों से सेवा कर रहा है. कहने का मतलब, तेन विनोत कर दो पर्माइ, एक जिगाए, विनो भाव मारी साथ है, यारे उपधराम, चाप पिरस्वामा, मारा कपड़ा, यहना कपड़ा, विनो भाव ना, त्रणी ना कपड़ा बगेड़ेगे, जहां जहां कहां किटली तोडी ना किए शे, आप पिरस्वादी ना करता त्रणी गरम इतनी शभाव थी तोई, यह क्या मामला है, मुठता के सिवा को इने, क्या तुम प्रदिक्षा नहीं कर सकते कि तुमारा गुरू तुम्हे आदेश करे फिर उठो, इतनी जल्दी क्या, इतना ना समझ समझते हो जागुरूत लोगों को आप, क्या उसको पता ने कि कौन सी सेवा किसको सौपनी है, और सही में तो सदगुरू की सेवा ही क्या है, क्या, मैं तो जहां जाता हूँ, कजा में जहां ठहर तो, मुझे मेरे कमरे से चीजे निकल वाली पड़ती है, मुझे जादा की जरूरती ही नहीं सा, सब जानते होंगे, ये निकाल दो, ये निकाल दो, दो साबूं चाहिए, बस, मुझे मतका के जादा काल है, तो जो जादा की. कि ये जहां से इंक्वुदधा है, मुझे जात दो जादे लूदमानाथे काल फूदमाना है, आपने, को ये जगे कि सा, का, आपने, जैँं़ तोती है, जाईना है, वही से साथ, आपने तो कोई काम ने जाए, जरा जरा करीं जाए तो बदू निकली जाए, निकलो आज़े, वही हूँ, क्या चाहिए हमें साथ, सिवा के नाम पर लोग अतीरेक करते हैं, और बदनामी सद्गुरुवों को पराप्त होती है, फिर क्या एसा करने वाला कोई दूसरी कता होगी, उसको ये लिष्ट दे दे, इतने इतनी चाहिए, इतना साबू, इतना पर्फिम, कभी मैंने पर्फिम यूज किया है, अब पर्फिम तो तमेरा को, हाँ, ठाकुर जी को इतर लगाता हूँ, खस का, रुतुरुतु का, ये मुझे अच्छा लगता ह और फिर उसमें से जो बचा कभी शाल पर लगा दू, माला पर लगा दू, मुझे क्या पर्फिम चाहिए, मुझे अपनी खुद की खुश्बु है, I am nobody's tongue and ears, मने मारी जात्मा सरवाड़ो करवा माटे कोई नी जरूरत न थी, लाब शंकर ठाका, आपनी अपनी वृद्धी करने में दूसरे के उपकरोनों की जरूरत पड़े, वो अपनी हीनता का परी चाहिए, क्या हम अपने आप में पूरे नहीं है, कह कभीर में पूरा, मांग बिक्षुपने का अभिप्राय है, दाता ने क्या नहीं दिया, ज्यादा चाहिए ही नहीं, इसलिए मैं कोई आत्म कथन नहीं करा हूँ, आत्म निवेजन, ताके आप कभी भी मेरे से गभराये ना, लोग गभरा देता है, बापुने बुला हुशो तो तो हम आम करूँ पड़शे, हाँ, ये चुको, जो ये, ये होई तो, बाकि कोई, आ पर इनना सूता हूँ, ये क्लाम तेक्यों नाकिन कर, मारो रूम बंदों पर चमने शूख बरूम, क्या हम सूता हूँ, मुझे क्या जरूदा थे सा, काई नो तू ये हजी मने याद छे, जिन्दगी बर याद राख वारा हूँ, इटले मने कोई वस्तो नी जरूद नहीं टाथा, बाहत दिरा, सेवा का मतलब क्या है? तो में टगर टगर शूजो जोई रहा चाई वात नहीं कहीं चीत नहीं अगर अगर ब्यार्बम साथ आठ लोग परो से साई अपने फड़का माँ खाव पड़ शंती दिखावानो दे फड़का माँ खावानो अपने नओ भावतीचीज अपने जल्दी कहीं नहीं थाई है का नाप भाव एड़ूचो नाखे पाषण वड़का में बाव मारी नजर हामे थी आज़ आई जल्दी अपने भाव नो भाव नाखीज़ यां ताहड़ देन नाखे अ लाश ओ जो कहीं बार ऐसा बदेगे अने बहु वस्तु बनावे कोजी आपडने बावतियो इस पिरुस बनु भूली जाए शीरो आपडने बावतो इस बूली जाए न गॉलना देबाना खे इला पर आतो बनाईवे सुकाम तमारा मेच बनाईवे सुकाम काल मुखाने खाओ तमने जाओ आको घर खाओ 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 फाओ ये उसलिए कि मुझे आनंद कराना है आपको और कुछ दिआ है लेकिन ऐसा होता भी है संत्राम ने कबर पड़े ने वारे वारे डुट क्यों करी जाए कि आ लोको पिरसनारा काई कुंधो करता है शेटलों बजाओं यावे एटले ने अम अब जो एटले कबर पड़े काम मर्चा नी जरूट थे अच्छा नी जरूट थे अच्छा जानों सिवा क्या या या अ बराने करावो इपरिष्रम क्यों है परमारत नों क्यों है वियार मात भाव अनूंद एव आकु गर पज्चार मैं कि तो आखु गर खड़ी पिडि ओब आप माप कर जो हाथाथ दीवस कड़ने क्या मैं किता हूं तो नवे कड़ना खताम नवे कड़ना अन्य तमारा जवाजमन मल जिन की काट भी पड़े हैं मैं मैं काएं करगर ना खाए ने जी बेष्वाद छोड़ी दी दो यह उठेगे नहीं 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 बाप में तो आनंद कर रहा हूं लोग क्या कर रहे हैं साब आप सोचिये साब पचास साल से में मैंने कभी वेकेशन नहीं लिया है तुमारे कारण मैं बोलता जा रहा हूं बाकी मुझे वेकेशन लेना हो तो पूरी दुनिया सेवकाई में खड़ी है मैं कहीं भी जाना चाहूं मेरे लिए लोग व्यवस्ता करते मेरी प्रवर्ति मेरी व्यस्तता मेरी व्यास पिठ ही मेरा विश्राम है इसलिए में बोलता क्योंकि मैं कहीं दो दिन दो महीना चला जाओ तो आमां केटलग ने कहां किणूं कांएं क्थावा माने कथा बीना मुझे भी एच्छा नहीं लगता आपको भी अच्छा नहीं लगता लेकिन वात इतना ज़रूर सोचो सेवा समझकर करो केट लुनु को जग ले ले अधर हारु ज़े माडा ले लेए इतु आरुजे माला मतेले ले ले अधर बाप तुम्हें आराम करो फेर वी दूया में तुम्हार काई ये करो लाम मुरक रुख देखो सद्गुरु का मुख कम देखो तो मुश्किल नहीं उसका रुख देखो रुख क्या है और आपको समझ नहीं पड़ेगी तो वो बताएगा वो कहेगा कैसा करो लेकिन धैर यकन था दीरज रखना है तो सेवा कहीं प्रकार से होती है इच्छा और ध्यान देना जिस सेवा से तुमारा सद्गुरु रिजा है जिस सेवा से तुमारा इष्ट प्रसन है जिस सेवा से तुमें कुछ मिला है उस सेवा को छोड़ना भी मत ऐसा रामायन में लिखा है लक्ष्मन जुने देखा कि भर्द्जी आगए लेकिन उठे रहे राखी सेवा परभार सामने संत भरत जार जार रो रहे हैं ए हरी ए प्रभु और लक्ष्मन जी प्राइस चित से अल्रेडी भर चुके है कि संत के बारे में क्या-क्या मैंने बोल दिया है यह वो लक्ष्मन है जो जागरुत पुरुष जो जो गंगा के तत्वर संगवेर पूर्वे निशाद राजगुह को कहते हैं किसी को दोश मत दो रोश मत करो ऐसी ऐसी बलामन करने वाला उपदेशक लक्ष्मन चित्रकूट में संत भरत पर रोश करते हैं संत भरत को दोश देते हैं कहा गई यह विद्वता दो प्रसंग लीजिए एक बड़े उपदेशक के रूप में पेश किये गए हैं लक्ष्मन जी जो पुरी लक्ष्मन गीता शंगवेर पूर पर उनको उसुख दूख करदाता अनिजत्रित करम भोग सब प्राता किसी को दोश मत दो गूख जब गूख ने दोश दिया कई कई नंदी नि मंद मती कठिन कुटिल पन किन जही रगो नंदन जान की सुख अवसर दुख दीन वह इलक्ष्मन को क्या हो गया कि भरत पर इतना रोश भरत पर इतना दोशारों पर कुटिल कुबंद कुवसर ताके यह कुटिल है कुबंद है कुवसर देखकर चित्रकूट में आया है मैं उसको रहने नहीं देंगा कितने आखसे यह क्या हो गया साब देखो तो लेकिन लक्ष्मन की परिभाशा तुलसी करके हमारा समाधान करके लक्ष्मन जीव है जिवाचारी है गुह के सामने उपस्देश देते हैं तब जीवाचारी है रामानूज है लेकिन बाकिज जीव है जो सब के रह ग्यान नहीं करस तो इस्वर जीव ही बेर करव ऐसे जीव होने के कारण अपना ग्यान अखंड नहीं रहता वही हम बात करते हैं दुसरों को शांति की वही एकदम शांत हो जाने में देर नहीं लगती क्योंकि हम जीव वहां लक्षमर जी जीव के रूप में पेश आ जाते हैं वहां जीवाचारिय के रूप में पेश आते हैं मानस के हर प्रश्ण का उत्तर मानस में छोड़ो मानस तुमारे मानस में हर प्रश्ण उठते हैं वो अल्रेडी तुमारे मानस में जवाब भी है लेकिन कुंजी सद्गुरू के हाथ में होती है बाहर से उधार में कोई आस्था मत रखो जो प्रस्ण उठाता है वो ही अलड़ी जाब तैयार करके रख देता है लेकिन इतना हमारा बहुदिक्स तर उपर नहीं उठा बिना सद्गुरू तो रहे राखी सेवा बहुद गुरू नारक देव गिंती कर रहे थे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नव, दस, ग्यारा, बारा तेरा तेरा की बात पर जागुरूती होगी वो तेरा जिंदगी भर उसने नहीं छोड़ा जिससे जागुरूती आई है उस तत्व को जीवन परियंत संभाल कई लोगों को हमारे हमारे परंपरा में एक पत्ता उपर से तूटता है नीचे आता है और पत्ता तूटा डार से और वैरागव तो इन पत्तों को इश्ट देव की तरह संभाला है में क्यूं क्या ता हूं कि माला संभाव उन् कि घखल एप क्यों हमें तुम्हें हम जाएसे जिवों को क्या क्या से मिलता है उसको पकड़ रखो मैं तो मारी माला रां मांगे में तू नो आप ताहरी पांशे तुलसी शेतू बना मने आना थी तू मड़े रहे राथी सेवापनभाद अनुमान जी मुझे ऐसा कहे कि नहीं रामचरिज मानजम को दे दो मैं न दो मेरा जीवन ले ले क्योंकि मुझे इससे तू मिला जिस साधन से साध्य मिला है भक्ति मारग में साध्य मिलने के बाद भी साधन छोड़ने की मना ग्यान मारग बात और है ग्यान मारग एक घान बेकटका भक्ति मारग अवरुत्ति में माननेता रखती बार बार अवरुत्ति शिमरते रहो राम ही सुमिरिया अब अब जगत कहता है ये शाष्ट एक बार राम कहने से बात बन जाती है तो पिर क्यों हम माला लेकर नहीं अवरुत्ति भक्ति का प्राण है बार बार सुर्थि बार बार सुर्थि बार बार सुर्थि कराए दो सुर्थि सुपरति एक बार से कहाँ Excuse लेकिन करो जिस से मिला है वो पकड़ रहे राखी सेवा पर भारू चड़ी चंद जबू खेलाू कि शरीर को सेवा में रख रखा है मन को पहunch गया है ढरत जी के पांस भगवद गीता से आपको आराम मिला है भगवद गीता रखो किसी मंत्र से आराम मिला मंत्र को पकड़ रखो कोई भी जिस से विश्राब मिला है इसको निभाये चलो तो सिवा स्वामी के मनो मन के अनुकूल हो अथश्री महारतबता अथश्री महाभारतबता कथा है पुर्शार्थ की सार्थ की परमार्थ की सार्थी जिसके बढ़े लिक्रिश्न भारत पार्थ की सार्थ की बोशित भुआ है तो सार्थ की सार्थ जिसके बढ़े लिक्रिश्री महारतबता महावारता अच्छी महावारता विज्ञान ने कितनी अनुकुलता कर दी एकिने विज्ञान का सदुत्यों करने का भी अकल होनी चाहिए आशंक या बिजव गड़े होई तो या अच्छा बेटा सादु ताप मिटाता है सादु हमारे संताप से हमें मुक्त कर देता है सादु हमारे परिताप को हर लेता है लेकिन कभी कभी विश्व मंगल के लिए सादु उत्पात पैदा करता इविद्रोही निवेदन रामचरित मानस का है और अरिबापु केवल उसका वाहक है इसलिए ग्रंद करांती कारी है और उसका उत्पात जो उत्पात क्रियेट करता है जो उत्पात की रचना करता है उसको लोग समझ नहीं पाते हैं इसलिए कुछ समय के लिए लोग उसके विरुद्ध में चले जाते हैं लेकिन जो विरुद्ध में जाते हैं उसी के कल्यान के लिए ही इस उत्पात का यगन प्रगट करता है ना समझ लोगों को लगता है इस व्यक्ती ने उत्पात पैदा कर दिया पूरे राजस्थान को मिवारी घरानों को चितोडियों को मेड़ता वालें को भी सब को लगा कि इस महिला ने उत्पात पैदा कर दिया मिरा ने उत्पात कहां राजस्थान लाजमरियादा थी और इस महिला ने गुंगरू बांद करके हमारी खानदानी में उत्पात पैदा कर दिया यही आक्षे लोग कहे मेरा भई वावरी सास कहे कुल अधुनिया हैं के जैने के ब्यानों ने पूरुषो ये बव तरास है यह उन थी ये थुडूक्ष है पर सासू ये बव है पूरुष ने सासू पूरुष न थी सासू पूरुष ने सासू ने दिया है शीरियल मा यह मुग सासू वो तमे जूओ आबे हो हुब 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 सासू मारो नात बचावे सासू पूरुष लोगों ने एक समय था बहु हो कुपति कास बहु कुपति कास सास ही तो तरास दे दे थे अब तो अच्छा है साइब अब तो अच्छा है मैं आज पीटे कम सेवा नहीं किया अविनुबै क्या था बाभु आ हूं के लुटमा एंसी एंसी बरहनी बायु शेर हो गाए शाहिरी हो गाए एक अच्कात मा मुझे उपार जाते हैं अब पड़ी तो एनम अच्छा नोगाओ नाँ खाला एको गतीमारी गाटकु पर नीकाता मा जारे उपर तेर चुक्रावत अमें अताक नीकानी शरुवात नीकाता पानुशारी वाडी कीख़बर निपानुषारी वाडी कीख़बर निपानुषाली वाडी कीख़बर नो तु कदास्स और शांगी एमावागां ने लुगाउ प्रेजन हो तो फिर शोक से लूंटो मेरे दिल को यह तो बुढ़ा वो उपड़े रेजन हो संगीत वगर जब मैं गाता था आने बिना संगीत माता वो मुझे साथ देती थी रहबर हो तो मनजिल का पता क्यों नहीं दे पता क्यों नहीं दे रहबर हो तो मनजिल का पता क्यों नहीं दे एक बार ही जिये की सजा क्यों नहीं दे बार बार क्यों सजा देते हो एक बार सजा दे दो बात खतल इक बार ही जिये की सजा क्यों नहीं दे ये सहना गलत ने तो मिटा क्यों नहीं दे नहीं पाचा तो आम आरू जोयलू बदो को नजरे देखा एहवाल से साइब पाचा बेजड़ना जो बढ़ता है ने तो बेहन माता जी ये कहना गलत है तो मिटा क्यों नहीं दे नजर कर जुर्यों पर सेब के सिन के हिवे रुक पर ये वो बिस्तर है जिस पर दम तोड़ा है तेरी नव जाए ये मेरा देखा एह अच्छी बात है साब कौन कहता है माध्यम विफल रहा है इसका मेरा अलोचना के लिए नहीं लेकिन माताएं बेहन बेटियां गाने लेके मेरे कहने का मतलब है साहाब लोग कहें मेरा भाई बावरी सास कहें कुल नासी बेहनों को बेहनोंने ज्यादा पुरुस तो भीचार होवे क्या दूख आपीश चक है इटलोग दूखी नो डालिया था ही कि उसे साहब के नहीं दूख देवानी खबर दूथी के दूख के हम हपाएं एक बेहन जोतिश के पास गया जोतिशी के पास पर्सले वो तो ओफिस गया स्वमार जे ओफिस चरूप गर में कोई ने जोतिशी बेटा था शंकर माराणी तो बेहन जी कुछ पूछना है मैं जोतिशी हूँ मेरे पती के बारे में पूछना है बोलो उसका भविश्वता दो उसको शेट के दंदे में क्या होगा मंदी से बाहर आएगा कि क्या होगा आगे उसका दंदा के बता दो साब बता दो आईए बेंच उन्हें मुझे उसका भविश नहीं बताना भविश तो मेरा मेरा हाथ में है उसका भविश मेरी मुठी में है बुदकाल बता कि वो था क्या क्या करता था कैसा था कौन सता रहा है एक समय था बहुत पिड़न लेकिन सासों ने भी कम पिड़न नहीं किया है बहुत पिड़न किया है तो बाप लोग कहे मेरा पर आज ही हमारा जो युवान कह रहा था कि बापु मैंने कहीं सुना है कि एक पति-पतनी मंदीर में दर्शन करने गए तो पत्नी कह रही है यह परभू हमारा साथ जनम सबंध बना रहा है साथ जनम तो पती ने कहा कि호 यह परभू यह मेरी भी सुन कि यह मेरा आखिरी जनम हुँ वह साथ जनम भारति नारी साथ जनम तक मनती है ठीक है अच्छी बात है कम से कम अच्छी बात है बाकी तो भारती प्रेम तो कहता है सौ बार जनम लेंगे सौ बार भी छोड़ दो अनन्त बार जनम लेंगे शास्वती की हमारी प्रेम शास्वत लेकिन वो तो कहा है इसलिए यह सब चलता ठेट छोड़े, मिरा ने उत्पात पैदा कर दिया, कभी औरंजेब ने कहा शर्मद ने उत्पात पैदा कर दिया, इरान के शाह ने कहा मनसूर ने उत्पात पैदा कर दिया, रामांडलीक ने कहा नरसी मैता ने मुरे पूरे जुनागड में उत्पात, समाज में उत्पात पै करवास आप कितना अद्भूद शेद कह रहे थो कि ऐसा वरताव किसी इंसान के साथ नहीं तो उसने अपनी वो भी खुद को उठानी पड़ी कांटो का ताज कोड़े मारे जा रहे हैं गिरे जा रहे हैं जिसस और उसको अपना वदस्तम अपने पीठ पर लगा भगवान करे ऐसा वरताव किसी के साथ समय लेकिन यहुदियों ने कहा जीसस ने उत्पात कर दिया कभी कभी लाओं ने कहा हुसेन ने उत्पात कर दिया कर्बना के वेदान ने उत्पात कर दिया लेकिन यह ना समझ लोग नहीं समझे ये उत्पात नहीं था जग मंगन की एक वीधी थी यह ठीक से देखो कई लोगों को अपनी समझ नहीं और सद्गुरु की समझ के साथ सहमत होना नहीं या तो अपनी आँखों से देखना सिखो या तो किसी आँख पर भरोसा रखो न भरोसा है न अपनी आँख में मूत या बिंद लगे हुए न दिखता है अंधा अंधे को खिंचे जा रहा है इसलिए इल्जाम लगाए गए उत्पात गांधी ने उत्पात कर दिया अंग्रे जो ने कहा इस मूढ़े ने इस आज मिने उत्पात से लिए ये न होता तो हमारा ठीक से चलता एक शताब्दियो और राज कर लेते लेकिन कभी कभी साधू उत्पात निर्मीत करता है जगमंगल के लिए जिसका करोध भी निर्वान दायक माना है अब ही साधू कौन वो शास्त्रों से आप उसकी व्याख्या समझ लिजी अच्वा तो आपके अंतहकरण की प्रूर्ति प्रमान दे लेकिन मैं बहुत पवित्र भाव से साधू शब्द का प्रयोग कर रहा है मैं ही जानता हूं कि सब लोग साधू वो भी नहीं नहीं भी होते हैं फिर भी साधू जिसके कारण हरी को अवतार लेना पड़ता है परित्राना इस साधूना इनान शाय चदुष्क्रिताम एक क्रिष्ण का अहे तु प्रेम है ताकि साधू को किसी के परित्रान की भी जर्वत नहीं है क्योंकि साधू असाधू से डरता नहीं ध्यान देना वाक्य है है साथू कभी असाधू से डढ़ेगाने असाधू से डढ़े वो साधू नहीं ध्यान गेना हकीकत भिन्हे असाधू सदेव साधू से बहुँआ वह परपच अपने अहंकार की शुष्टि करेगा लेकिन बीतर से बाउड मेरी माँ जानकी का चाया भी साधू है लक्ष्मन की खीची हुई लकीर भी साधू है पंचवटी मुनियों और साधू का प्रदेश बहर ही गोडावरी स्वैम साधू है लेकिन असाधू रावन डर रहा है साधू से असाधू डरेगा सो दस सीश स्वान की नाई कुत्ते की तरह रावन जाता है पंचवटी में साधू को किसी का डर नहीं और साधू को किसी का डर नहीं उसका अभिमान भी नहीं अभिमान एक स्वैम अपने आप में डर है क्या क्या सुनाओं यार मुझे इसा होता है साधू फिर कई मेरा ठिकाना नहीं रहता तो मासा मान नदियमा पूरा मारे 24 क्लाक पूर तिक्या करूं साधू परवाश साभ अपने कल ठीक आप शाहिरी में बोलते हैं मैं में वक्ते में लेकिन आपने वो शाहिरी मानों कितनी कि कभी-कभी होता है कि इन गजलों को आग लगा दूँ क्योंकि दुनिया सोती है और मुझे जागना पढ़ रहा क्या सत्य उद्गोशित हुआ इले आमाओं क्यांक थी क्यांक चुकी जाओने तो भूल नहीं काटता मौज करो लगबग चुकीश नहीं चुकीश तो पूछी लईस तमने के महा भारत माई भाई नाम शूँ होती हुआ तमने ब्या जणाने तो पूछी शाग और न्याद ब्याज जो अवे हाथे दी वस्तर में ले मारतमने गोतवान अपड़े पंचवटी अनंकरारा हुँ बेटा अनंकरारा हुआ अनंकरारा हुआ अज़रो दा देहन देन ना इस तो इस तो अज़रो पड़ो लिदो जो आप को नहीं लगता कि मेरी व्यास पिटने भी उत्ताथ रशेट आप को कहीं के नहीं रहने दीन ना आपको घर में अच्छा लगता है ने उत्ताथ महीं तो और जाए है परवाज साब परवाज साब एक मिन प्लीज वो शेर सुना दीजिए आसमा की तो छोड़ो जमी के भी नहीं रहने दिए माइक दो माइक दो अच्छा शेर ता कल जो शुरुआ थी अथ जो था बड़ा प्यार तो मारे बटकु तयार रखो इतना आनंद मुझे आ रहा है कि उसे की शेर पड़ूह में डिस्टर्बणी मैं आनंद ले हो अगयो भoo जाद एक ही शेर पड़ूह क्या आसमा का जिक्र जमी का नहीं रहा, मैं तुझसे प्यार करके कहीं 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 का नहीं रहा, तो त यह सारी दुनिया में इंसान्यत की बात कहता डुले हरे एक दिल का जिसे दुख दिखाई देता है उसे तो सारा जमाना बढ़ाई देता है पुशे का कोई बुरा भी कहे तो जवाब क्या देना कोई बुरा भी कहे तो जवाब क्या देना ये मान लीजिये उचा सुनाई देत अच्छे बाद, अच्छे बाद, ये मान लीजी, ये मुच्छा सुनाई देता है, आखिर शेर बाद, तीसरा, तेरी गली में तुझे देखते ही दिलने कहा, तेरी गली में तुझे देखते ही दिलने कहा, यहां तो चांद भी दिन में दिखाई देता है, यहां तो चांद भ लोडो जमीके भी नहीं रहें, उत्पात में तो क्या है, तुम्हें विरोधेकरों मारा वगर रही है, नो ये कोजा है, ये उत्पात में तो है क्या साथ, चिकायद भी, गिला भी, लेकिन, लेकिन ध्यान देना, सोच समझ कर सुनना, साथू का उत्पात, विश्वमंगल का कारण बनता है, ऐसा रामायन में लिखा है, ये अमना नहीं कोजी तो गुणू लांबू करीश, तुम्हें ठाकी जाओ पुछी को, साथू को, ध्यान देना निवेदन को ठीक से सुनियेगा, साथू को कभी असाथू से डर नहीं हो, अवस्य, असाथू को, साथू का डर सदेई, अंधेरे को, उजाले का डर होता है, प्रकाश को, अंधेरे का गभी अभी अभी निकट जाइज, वो अवसी नसा ही, उसको क्या डर? एही तो परमात्मा का, एही तो प्रेम की उद्धोशना है, कि परित्राना इस साथू नाम, मैं साथू के परित्रान के लिए आता हूं, बैकि साथू को परित्रान की जरुरत नहीं होती, ये उनकी रहमत है, वो अपने काबू में नहीं इसलिए बोल रहा है, प्यार उसको म करते हैं इप्रेम हैं नागे तक न्क देन ठागर नत कदेन ए मारा नात मानस में लिखा जो वो तो करा उत्वाइट नारी बंद कर पीट घीचाती नारी बंद कर पीट घीचाती नारी घीचाती बैनो खोड़ो खोड़ो तुझे खुटे नहीं को नारी बंद कर पीट घीचाती अव कपी दूई आये उत्वाइट अव कलम का पान नारी बंद कर पीट घीचाती नारी बंद कर पीट घीचाती नारी बंद कर दो अंगद और हनुमान दोनों लंका के रणमदेन में जोर सो प्रवेश कर रहा है ब्रह्माम और आस्मा पटड़ ऐसी वीर गरजनाएं और दोनों को सभी तो देखिए एक राजदूत एक रामदूत रामदूत ने लंका जलाई राजदूत ने लंका को जगाई एक साध्यू ने कुड़े करकत को जला दिया और एक साध्यू पुरूश ने लंका को जगा दिया अंगद जगाने वाला हनुमान जलाने वाला पुलत पुलत सब लंका जारी उलत पुलत सब लंका जारी पुलत पुलत सब लंका जलाता है राजदूत अंगद लंका को जगाता है दोनों राम के पायको को अधूत काम किया है दोनों अंगद रन भापूरे है दोनों कि दोनों कि बहुत जंती है अग्रिकेट माई यह वी जोड़ी आवे में हम हमी बैट्समें डिक क्या रहे पजी छक्का उपर छक्का छुटता वे ब्रो कि अच्छे बैट्समें आजाए जाए जाए जानवान जी ने सुना कि वाली पुत्रंगत अकेला गया है लंका कान अजबीत है साथ अभी तो लंका कान को छुआ कहां हमने तो कि मैं देखता हूं सबके जीवन में लंका कान चल रहा है इसलिए दाने की जरूरत में इसलिए अन्वान जी महराज निकल पड़े के अंगद अकेला गया है राजदूद गया रामदूद भी चला है यहां मेघनाद सबको परेशान कर रहा था बहुंकर युद्ध और मेघनाद पस्चुन दर्वादे के युद्धा है पास्टाथ संस्कृति का प्रतिनी जित्व इंद्र जीत में मोह दसमावली तदभ्यात अहंकार पाकारी जितकान विश्रा महारी अतीशय विशय पना प आश्चात देन है भारत का विशय यह धर्मानुकूल होता है पुर्वकी सभ्यता काम भोगेगी धर्माकूल धर्मानुकूल विशय की विलासिता यह पश्चिन दवार है जिन्दगी का वहां इंद्र जीत विद्वादे का है और लंका की महिलाओने जरूखे से खिड कियो अरे मर गए मर गए अब वो ही दो कपी जो उत्पाती है वो भिराए एक ने जला डाली थी एक ने जगा डाली थी लंका को वो दोनों आए नारी ब्रंदे कर पीटही चाती नारी ब्रंदे कर पीटही चाती अधरो भिराए उत्पाती अधरी बदो आए उत्पाती करने हैं दोनों के हाथ में गदा है पूछना जुंडामा कहरी सिंग देमा हर यह लग है रहना हो जो आंगनों माधिया मर्कुरी ठीक है नारी ब्रंदा सोचने लगी कि मरे अब दोनों ने पहला क्या हम क्या किया लंका कान में सोने के जो खंबे थे वो पकड़ करके ही लाने लगे तंचन के खंबा और दोनों ने आपस आपस में कहनी करिया उतपात अरंदा चलो अब उतपात करें बानों साधू है बानों संत है और उतपात का अरंद के साधू उतपात करता है अरंद करता है अरंद करता है ले अरंद करता है और उतपात का श्री गनेश सोने के खंबे को तोड़ करता क्योंकि लंका का बल तंचन और कामीनि में छिपा था कामीनिया ठापी कूट रही है और बचे थे निरजुन खंबे लंका जलाई थी आप वो खंबे को स्वर्न आसकती को तोड़ी जा रही है सुन्दराय तल्यागना कानक खोड़ वीची प्रभमती परते सुन्दराय तल्यागना था चमभत वर्त सुबर्त दी चार पूर बहु विधी बना रजबाज इखा चर रही का अक्मल चर रध्वरू धन ही ओं तरे वहु रूपर इसी चर जूपर अक्री परसे सुने के खंडर पकड़ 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 के हिलाने लगे बवनों को तो बात अब दोनों ने कहनी बात चित करेंगे कि अइसे अंगद आया उधर से खंबा पकड़ एकने सुने का खंबा एकने पकड़ एकने पकड़ अंगना मजे थामला तो सुना ना पड़िया मन्या अंदर जी गर्मा ने गर्मा तो पूटा है विदा दोनों के हाथ में कंचन खंब है सहाब और दोनों ने निकटा करके अवे निकटा है वे एक थामलोई आतो एक है आतो अंगद अंगद ने वो पकड़ा अंदर जी ने ये पकड़ा दोनों को कुछ बात करना है कि उत्पातारम करें कहें ने करिया हुआ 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 है ऐसे तो इन जीक क्यवा मेंटे आम थे आम थाम लोले हम लोग फिडियो जैसे क्रिकेट की दोनों बल्ले बाच कभी कभी बीच में मिलकर ना अनफायर को पता लगे ना बॉलर को पता लगे इस कुछ बात कर लेते हैं जोनों पर मारे सिक्स मारे बात कर लेते हैं और इन लोगों ने यहीं काम किया महा महा मुख्या जे पावड़ि महा महा मुख्या जे भावड़ि कर पर्भु पाँंस चलावड़ि निए सिक्सर मारे से सहई बड़े-बड़े सहीनिक को उठाकर ले राम की सरण में दूसरे को उठाया हर जांद बाउंडरी बहार मुक्ती निवनार बट्च साधु का उतिपात ऐसा होता है कामना, क्रोध, ममता, विकार इनको पकल पकल करके राम की और गंद बाउंडरी बहार याटके की बाच जा रही गया महा महा मुखी आजे पावई ते पद गई प्रभु पास चलावई मेरे दो बैक्समेन रामायन के आज प्रिकेट खेल गए श्री राम जे राम जे जे रामा श्री राम जे राम जे जे राम हरी बोल तखना से अनों को बोल डोल हरी अनुट श्री रम जे राम जे राम जे राम जे राम श्री रम जे राम जे राम जे राम जे राम श्री रम जे राम जे राम जे राम श्री रम जे राम जे राम जे राम श्री रम जे राम जे राम जे राम जे राम जी रम जे रम जे रम करिया उत्पात अरंबा गुफतदकू कर ले, बौनों ने अंगा जनुवान ने कि उत्पात का अरंब करें, एक दूसरों ने सहमत्य दिद्ध करें, और उत्पात में क्या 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 बहुतूं। और इन में से साव बाउंडरी के बार करने लगे, निर्वान देने लगे, प्रभू के पांस युद्धाओं के टेरों, एक के बाद एक ग्यांद बस बाउंडरी से, मुट्प, मुट्प, जो राक्षस भगवान की शरण में, इन दो साधी पुरुश के द्वारा भेजे गए हैं, भगवान विबीशन को पूछते हैं, ये कौन है, विबीशन उनके नाम कहते ही, कुलिश्षरद है, राम कहते है कुलिश्रद, ये बोले अकंपन, ओ, ये अकंपन, ये, ऐदुमर कहत अब भीपिशा बता रहे, यह ऐसी गेंथी, यह ऐसी गेंथी, यह ऐसी गेंथी, निशनात है, और फिर बगवान उनका नाम लेते हैं, अरे हरी का नाम ले उसका उद्धार हो जाता है, हरी जिसका नाम ले, यह दुम्र के तो? उमाराम म्रदुचित करुणा कर भगवान सब को मुक्ष देने लगे संसार के बंधनों से पार करने लगे और मेरे संकर का निवेदन कोमेंटर है कर लास पर बेटा-बेटा कोमेंटरी दे रहा माँदर और जैसे स्पेस्चालिस्ट का अभिप्राई होता है दो कमेंटर होता है इसमें एक एक निशनात मेरा माँदर निशनात उसका है कि भवानी आप ऐसा मत सोच ना कि इस गेंद को ऐसे क्यों भुर्भू ने वो करा दिया मुत्ति क्योंकि स मुझे व्यर भाव से भज़ रहे यह यथामां प्रपर्भ्यम टेश्ताम् तथै वभजयां यहम जिस भाव से मुझे भज़ रहे है मुमा करुना कर उमाराम म्रविचित करुना कर दैर भाव मुई satisfies देघ़ पराम गति अस प्रभु सुनिन भजय ब्रमत्यागी नर्मति मंदति परम अभागी अहनी करिय उत्रपात समन अमीत उत्रपात सब भरत चरीत जप जाग बरत का चरीत्र उत्रपात का समन करता है वैसे ही कभी कभी साधू उत्पात प्रगट करके विश्व को निर्वान का दान कर देता है अधिरामायन के आधार पर मेरी बोली चली कभी कभी बाकि साधू को किसका डर साधू को डर लगता है उजाले को किसका डर अंधेरे को डर रहता है कि कहीं दीप नजल जाएं कहीं रोशनी नजल जाएं पंजाब की बनी घटना दो भाई थे मैंने शायद ये पहले कभी बात कहिए आपको शायद आपकी स्मुर्ति में आजाएं ना आए तो कोई बात ने चाश आपड़े रोध न थी पिता खिच्डी रोध न थी का था इसमें क्या आप एक भाई बड़ा साधू प्रेमी कोई भ करें लेकिन उसका छोटा भाई बड़ा हट्टा कट्टा इक पंजाब याद में साधू नाम से भू है तो उसका भाई जो ता वो गर में नहों तब साधू को बुलाता था एक बार उसने पुझा कि मैं जब तेरे घर आता हूं तेरा छोटा भाई क्यों नहीं आता सत्संग नहीं बड़ा उसका नाम मतलो वो आता तो आपका आना बंद हो जाता ये बड़ा साधू भी रोती है सब साधू उससे डरता है ऐसा असा असाधू है उसने कहा कि वो सब सा साधू मैं मैं नहीं हूं की साधू से डरू मैं ऐसा साधू हूं कि तेरा भाय असाधू है वो मुझे डरे अथवा तो उसको साधू बना दो बाबा जीत छोड़ो इन सुधर यह नहीं सुधरे तो मैं बगड़ी जाशो देश में जब सब जगर राजा शाही थी न तो राजकुमारों को पढ़ाने के लिए स्टेट के राजा अपने राजकुमारों को पढ़ाने के लिए अंग्रेजों को ट्यूशन रखते थे माइकल स्टेट का नाम में नहीं दे उनके राजकुमार का टिचर रोज अंग्रेजी पढ़ाने आया तीन साल अंग्रेजी पढ़ाया माइकल गुजराती शिखी गयो अंग्रेजी नाखिखी विलो शिखी कि र露तला घडाव पाने रोटला लाव अंग्रेजी वलोंग्रेजी गुजराती बल अ अ तेरे भाई को न सुधारूं तुम्हें साधूने तोले बाबा जीत छोड़ो कि आविग्योने तो बहुत हट्टा कट्टा है मैं उनका बड़ा बाई मेरा शरीर देखो फिर भी मेरी शादी भी हो गई है इसलिए थोड़ा कमजोर हूँ एक आदमी को किसी ने का कि आप बारह होते हैं तो शेर जैसे लगते हो गर में बहुत है गर में क्या है देवी शेर पर सवार हो जाते है जगदंबा शेर उपर सवार होते हैं निवा घेश्वरी विश्वम भरी खिल विश्वतनी जनेगा लाकि मैं तो शेर ही हूँ लेकिन घर में आता हूँ तो शक्ती मेरे पर सवार होती है दुरगा पैट जाती है तो मेरी शादी हो गई है पिर भी में कैसा लगता हूँ बले तु बड़ा हटा कर तो मेरा भाई तो शादी नहीं हुई और जब भी सादू आने की बात हो वो चोटा कैदा मुझे बता देना में एक दिम पहले चला जाओ वरना सादू मरेगा मुझे मुझे रास नहीं आता कोई सादू बावा आगे अब सादू ने भी जीद पकड़ी बड़ा उतपाती रहा होगा सादू एक दिन अचानक आया सादू और ऐसे समया कि वो दरवाजे में प्रवेश करने जा रहा है और वो सादू विरोधी बाहर निगा मुकाबलो हामने सामने थेखिया जैनि जोटावाट इशेरी महामा मेले है अना जोगड़ी गया दिलना कपाथ मातमा ने देखा कि लगता तो है वो ही इसने का महराज आप जब भी आते मैं घर में नहीं होता हूँ आज मैं हूँ और देतू तु कौन मुझे निकालना वाला मैं तुसे नहीं डरता मैं साथू हूँ तेRelा जैसे साथू शेनी साथू ये मारा बडा मुकी डिदी चीप यो मुकी डिदो जटान हर की बांच डिदी बा-बा-बा-बा-बा-बा-ब्र खूले बलाबले करें अर शाहे बे उतरी पिलिए माराद ने पचेड़ एग शातिना वाल खेंचिली था जम्छोकर रमतुएं बर्वान दिकरियो जवरा वाईवा खौडिया मां तोफवनी सोकर रबदूकली नां करें नां करेंचिना चातिना वाल करें लोह एंप दॉ्ष् चलमनी बीडी पीदी रादेशा में, तुलसी राम बापु यच्वत कर देखाई। चलमनी बीडी देखाई। चलमनी डीदी चलमनी बीडी तुलसी देखाई। करना खरहि today और anda अजंग। этि अजा मु घाक्त निक भाम्रड को और तरह अजा किट मैं ध आ रहितiner खुक्राशे मापने डिके जुउ में खड़ बारे मासे एंग्द다 gust कि हमारे माल बद्द्दे इस हा आच वग माते बद्दी खोगछ तोर्भी जो टियए हों याने तो गाकिट नाइचु एक गर्मा पंदर जना, पंदर सदश, पंदर, कुटुम नियोजन वाला आविन विया जए, पंदर ने बैठे लाओगे, तुनु मन्नु, पंदर, को के कुटुम नियोजन वाला पूछिए, के तम्या अना गर्मा कें काई गलता आती उपदेश आप पंदर जना, पुलें, मैंने हम के इस्कूल चला वेका. से विरनीben थे वह की गvania बटार से फिरख रफैंस रमथर disgusting अरुष्ध कि एस मैं की हां जय्या का बट आओğ अए मैं बेट हें पुले बखुझ रहसे बताओ कुछ आओ किप Лिकी बातब करो तुल्सिसाम बापु के वे गेब कि क्या बाते खाओ प्यों महुच को बापु मने के बापु मने रादेशाम पूच पूच करे मैं क्या मारी पांसे गांजानी बीडी हती मैं को दुले आपी कि अबनी कट नाज पुचो ने रादेशाम है पुचो ने रादेशाम है पाचा तो हट ने एन गांजानी बीडी ब्या गूंत लगाडी और पर्शे होग अज पानी सैटी ने ताइल उपर कहीं जास प्यूड़ावी वैटन कला कंकाने टी हूड़ावी या अन पांच वागे रादेशाम रहष्य तो कमे डगा रहष्य कि अब अवख अब को मैंने प्रस्तूति अपने धंग से कई बाज की बनी गटना जग्या सोई और संतनों संग अराम जापी देतन कला कारामा पी दोरेशफ निम्हार तुलसिष्ट। शूट पापु जो मिन दर सबूत है संतुछ है। हम विए यह पास वो काई आए भाई जावाई लूने गान। कर लो छोड़ी देथा तिंगे इनगे वापु जरा डिपरेस रहता है। जपत बोला जब दोट दिवस और लेजी मारा मगज में गांजा परेश एनिया जपत उशे दवाड़ो दवाड़ो आनन्द करो प्रसन्नता ही जीवन का रहस्य है बाकि सो साल के अंदर कल परवाज साब कहता है जिंदगी कहानी है हकीकत थोड़ी है ऐसा कुछ कहा था ना प्रवाज साब कहानी कहा था ना कहानी है दुनिया हकीकत नहीं है यहां एक पल को आ रहा है और चार-चार गंटे हमारा हम ले लेते हैं क्योंकि एक ऐसा भक्ती का एक ऐसा अधभूत मौज है यह मस्ति है आनन करो साथ क्यारे बड़ी पाचा शिरी सहले हम गिनान तो तम्हें गिनानी तो चोज हमारा बाप तम्हारा जो गिनान कौने है यह साइब हम खोटो आब दू पानी डौड़ू बेटो बेटो इटले ले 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 लेकर आओ साइब तम्हारा विल्ड़ाने उलेच उसाइब क्यांकि जो आची हरवानी निकड़ी जाए मारा बाप तो मारो श्रम नहीं मारो विश्राम पाको सब्सक्राइब करें लेकर में तमने ऊचान नथी लाड़ के रहा है काले कोई मने कैता था बाप तम्हें बदाने अटलो बदो भावाई पो ने ना परिणाव हो यह मने काले पर नहीं बाई मुह मारो स्वभाव क्याम जतो कुई नहीं तेवा तो मारा जानों छो मैं मैं द एक बाई आज पूछी उसे हो बापू कोई आपनी अलोचना टिका निंदा करे तो यहना वार्मवार खुलासा के जवाब अपानी जरूर चे अब आना जवाब तुम्हें केटली उगदाए पाजे के जरूर न थे आब दानों संग्रह चीतमा विक्षेपना करे आब दू कोई अलोचना करे निंदा करे टिका करे तो उसका बार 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 गुलासा करना चाहिए नहीं करना चाहिए तो इस अब अपने चीत में भरा रहे तो विक्षेपना करे किसी व्यक्तिके प्रती द्वेशनों फिर भी उनके कुछ दोश और आदत स्वभाव के कारण गमा अन साहजता और प्रसंदा कम हो जाती हैं साहजता और प्रसंदा टिकी रहे इसलिए क्या करना चाहिए नहीं हो तो कता सुनते हो, आपकी क्या टिका होती है। मुझे पोछो. आपको क्या पाढ़ दिश्टर्ब करेगा। आपको क्या आलोचना भोगनी पड़ेगी। आलोचना तो हमारी होती है साब आपको क्या होता है साब। अब थोड़ी सी बात हो, डर क्यूं जाते हो, मैं सालों से सहन कर रहा हूँ, और मुझे जानता कि प्रतिष्ठा मिलती है, तो निंदा भी मिलेगी, उसके लिए राजी होना चाहिए, इसमें क्या? कुछ लोगों के फेके कंकडों से, अपनी शाखा मत चुने, क्योंकि पक्षी को पता होना चाहिए, कि मैं कंकडों से नहीं उड़ता, अपने परवाजों से उड़ता, हरी नाम से उड़ो, परमात्मा की निष्ठा से उड़ो, कंकडों तो लोग फेंकते रहें कि इसमें, पूरी दुनिया को कैसे करने चाहिए, आप व्यक्तिकत रूप में बोलोगे, आपके तो कुछ आलोचक होगे, संसार में, व्यासपिट के तो कितने आलोचक होते हैं, फिर भी मेरी व्यासपिट तो बहुत नफा का सोदे में, कि अरे कितने आलोच, फिर भी आलोचना को लोग करते हैं, ठिका करते हैं, गालिया बगते हैं, कभी कथाओं में नहीं बोलता हैं, लेकिन कोई कथा में तो हर कथा में इतनी इतनी चिठी हैं, उसमें गालिया ही होती हैं, लोग, क्या करो तुम, मैं आपके सामने पढ़ू उस अदेशाम जी, उधार पैसा लेना अच्छा है कभी, नहीं है ना, करजा लेना, मजबूर ही होती है साथ, पर किसको करजा अच्छा, उधार पैसा लेना अच्छा नहीं, तो दुनिया की उधार दोश हम क्यों अपने चित में लेते हैं, वो उनका है, वो उनकी निंदा, उनक क्यों कर जा लेते हैं उनकी संपदा हम क्यों रखें वो रखें साधक को चाहेंगे सावधान इन छोटी छोटी बातों से प्रसन्नता को गला मत गौंटो मैं इन आलोचना से डरूं तो कथा कैसे कम उसे ख़ण में छोड़ देता हूं क्या क्या इससे क्या लेना देना है मैं कहीं बार कि एक लाख रूपिया लोग कमाए तो उसको टेक्स जितना टेक्स की जो हो कि इतना प्रतिशथ टेक्स परो पांट लाख कमाए तो उसको ज्यादा परना पड़ेगा एक करोड कमाए तो उसको ज्यादा परना पड़ेगा बड़े-बड़े उद्योग पतियों को ज्यादा वैसे इतना आधर और प्रतिष्ठा व्यास पीट की में को मिलती है तो थोड़ा टेक्स भी चुकाने पड़ता है इसमें इसमें क्या चिंदा तुल्न निंदास तुतिर्माउने संतुष्टो ये इनकी निकेता स्थीर मतीर भक्ति इमान में परियोग नारा इससे दरना क्या आपको तो क्या आलोजना आपके गरवाले कुछ कहते होंगे परिवार के कुछ कहते होंगे अगल बगल के लोग कुछ कहते होंगे इससे जाजा नाराज क्या अब पूरी दुनिया की गालिया सहन करने पड़ती है मैंने कहीं बार कहा कि मैं एक पत्थर लेकर लोग देजरा नगी जए तो कदाग्द बया विद्धी तो थेक लए तो कदाग्द ढख तुब त्रण रिती जादा निशानन लुग तर अश्ब अश्ब इस घाला जाटरा ओन कर जादा जो अच्ब आद गए टिकरी जो हम ठेक है इसा हो सकता है एक कांकरे बेपंखी जीवा जोई है मरवान जोई है वसंद भाय परीक अमरे लिए एक कांकरे बेपंखी मारवानी बात भुलो एक कांकरो है ओ मारो एक सुत्र है सब फैको कि दो जीव में चेतना प्रगट हो जाए यह एक किस्पी सदी की माँ लेकिन आप सब पत्थर मारे तो मुझे अकले कोई लगीगा ठीक है मैं एक मार हूँ तो आपको एक लेकिन सब के हाथ में पत्थर हो और कल परवास साब कह रहे हैं थे कि मैंने इस तरह महबबत की है कि तुने फैके हुए पत्थरों को भी मैंने चुमा है एसा एक शेर आपने कहा था हाँ परवास साब पुलो बटकू आप इश्क में यूं भी किया खुद को तमाशा मैने इश्क में यूं भी किया खुद को तमाशा मैने तेरे फैंके हुए पत्थर को भी चुमा मैने तेरे फैंके हुए पत्थर को भी चुमा मैने पहले डाली तेरे चेहरे पे बहुत देर नजर अच्छी बाद इद का चान तो फिर बाद में देखा मैने इद का चान तो फिर बाद में देखा मैने अब दो शेर में पढ़े नहीं कभी अभी बापू के रहे आलोचना ये भी आस्पीट की आती है तो दो शेर पढ़ूँगा बस दामन पे दाग आए ना आए मेरा नसीब मेरा यहां बापू बोल रहे हैं दामन पे दाग आए ना आए मेरा नसीब कीचल उचाल कर तेरी हसरत निकल गई दामन पे दाग आए ना आए मेरा नसीब कीचल उचाल कर तेरी हसरत निकल गई पर ये मेरी सोच है ताजा गुलों में रहती है तभी तो मेरी घजल खुश्बूओं में रहती है तभी तो मेरी घजल खुश्बूओं में रहती है ये आंधियां तेरी आंखों का क्या बिगाडेंगी ये आंधियां तेरी आंखों का क्या बिगाडेंगी के इतनी धूल तेरी जूतियों में रहती है के इतनी धूल तेरी जूतियों में रहती है इतनी चीखे सुनकर भी जो गुंगा है इतनी निंदा सुनकर की जो चुप है रदै से दुरभाव मुक्त रहता है इतनी चीखे सुनकर भी जो गुंगा है हम उसको दिन रात पुकारा करते है तो हम कुछ कह रहे थे साहब कि अलोचना वो थी इसमें क्या डरना यह तो बहुत उपर-उपर की बात है साहब इसमें क्या बला बुरा सबका सुन लीजे ए भली बात सबूरी में मन लागो मेरो यार बहुत अपने आपको तैयार करना पड़ता है साहब देखो साहब मेरा अनुभव मैं आपको बताओं अवस्थावेद से समय जादा कम हो सकता है लग सकता है लेकि सर्वसामान्य साधू का अनुभव है कि आप हरी नाम का खुब जब करो तो तीन महिने में तुमारा शरीर भर जाता है हाँ अवस्थावेद से किसी को तीन साल भी लग जाए हो सकता है तीन जनम भी लग जाए लेकिन सर्वसामान्य मत समर्थ स्वामी रामदास ये लेकर मैं आज तक कह सकता हूँ इसमें स्वामी रामतिर्थ भी आ जाते है कभी सरदार पुर्ण सिंग को आपने ये बात बताई थी कि जब सरदार स्वामी रामतिर्थ की कुटिया में सोये थे और अचानक राम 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 शबद सुनाई दिया तो पुर्ण सिंग खड़े हो गए कोई है तो नहीं यहां कहां से स्वामी जी जाग दए और राम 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 लेने लगे कोई नहीं था तो वो खुद खड़े हुए दरवाजा खोला तो इसमें वो राम नाम की धुनी सुनाई देती बंद हो गए होती थी लेकिन खुद की आवाज इतनी बड़ी कि वो आवाज सुनाई नहीं दी फिर वो लेटा पांच मिनिट में फिर सन्नाटा हुआ फिर राम राम के आवाज होने लेगे तो पुरन सेंग से नहीं रहा गया महत्मा को जगाया और कहा कि बाबा में बड़ी मुश्किल मैं हूँ ए राम राम कहां से आवाज आते तो खहां छोड़ पुरन सेंग मेरे साथ रहकर भी तुन न समझ पाया मुले समझू न समझू मेरा सद्वाज्य है कि आपके साथ हूँ बुले मेरे बोड़ी में मेरे शरीर में राम नाम इतना भर गया है कि सन्नाटा होते ही मेरे अगल बगल वालों को सुनाई देना शुरू होता है फिर वो कहने लगे कि आप तुम मेरे साथ रहा तो कुछ बाते बता दो स्वामी राम तिरत कहते है बुले बाबा ऐसी स्थीती में कितने महीने लगते बुले अवस्था बेद से समय कम ज़्यादा लेकिन मुझे तीन महीने लगे राम तिरत की भाती यदि जापक राम नाम तो मैं बोल रहा हूँ जो भी नाम लो आप कोई बोना कोई भी नाम लो जाद भी निरंतर हरी नाम ले उसका बौड़ी राम नाम से बर जाता है हमारा अंतरिक बाहिया कुलाहल शांत हो और उसी महापुरुष की दूनी शुरू हो जाती है अब वो आवाज उसने जिस मात्रा के जिस स्वर से उच्चारा हो उसी के नुरुक होती है इसलिए बहुत मंदस्वर में उसने उठाया हो तो बहुत सन्निकट वाले सुन पाएंगे बहुत सब्तम में चले गए हो हरी बौल हरी बौल यसे चैतन्य महापुरु कहा करते तो और लोग सुन सकते पुर्ण सिंग के आँखे डवडवा गई और पूछा कि बाबा आज आप कृपा करके बोल रहे तो और नुभव बताईए बोले सुन सर्दार तीन महीने लगते है अपने बौड़ी को पहले तो अपनी पेटी भरो हरी नाम से स्थोन रुप में खूब जबो जो लोग कहते कि राम राम तोता रटन क्यों इनकी सुनो बुनो मत वो अपनी बात करते हैं तो अपना के जाओ खूब हरी नाम इसका मतलब अपना करतविय न छोड़ो उतरदाइत्व न छोड़ो अपना काम करो लेकिन बस मौका मिलते ही हर तीन महीने बौडी भरने के बाद राम नाम से मन को भरने में लगते हैं तीसरे तीन महीने में मन भर जाता है मन में राम नाम के सिवा कोई सोच ना है पेटी खोलो और जो बरा है वो ही निकला है पेटी खोलो जो बरा है वो ही निकला है पेटी खोलो जो बरा है वो ही निकल तीसरे तीन महीने फिर क्या होता है बोले तीसरे तीन महीने में यहां तन भर गया मन भर गया इसलिए तीसरे तीन महीने में साधक को नहीं जपना पड़ता फिर हरी जपता है बोले यह तीन तीन का तुकड़ा क्या मेरा अनुबव है कि कुल मिलाकर नव मास का गर्व है साधक का और ये नव महीने पूरे होते हैं और हरी प्रगट हो जाता किसी नि किसी रूप में अवस्था बेज से हम जैसो को तीन साल लगे किसी को तीन सो साल लगे तीन जनम लगे और तुलसिदाजी कह देते हैं जनम जनम मुनी जतन कराई अंत राम कहीं हावत नाई राम का अंत नहीं आता इसका परिणाम अवस्थावेच से बिलग-बिलग डंग से आता तो मेरे भाई बेहन आलोचना से अंटच रहने के लिए खुब नाम जब करण योग करने से आलोचना से अंटच नहीं रह पाऊगे योग की आलोचना नहीं है साथ योग बहुत हमारे कई महापुरुशाच के लिश्व को योग का दान दे करके बहुत फाइदा करा रहे लेकिन योगी योगी के बीच में इरिशा होती है जिसका कुछ मात्रा में मैं साक्षी हूँ कहां जाओगे आद तब करने से असुया निंदा कम नहीं होगे अतपस्वी के परती आपको चीड चड़े आप एकादेशी का उपवास करते हैं तो आपके मन में एकादेशी नहीं करने वाले के परती सदभाव नहीं होगा यही तब का फ़र कि तुमने दुर्भाव पैदा किया इर्शा आलोचना कम नहीं होगे बहुत ध्यान करो हाँ खाली हो पाओगे शुन्य हो पाओगे पैदा होगा ध्यान से लेकिन कलियूग में इन राग द्वेश इन आलोचनाओं से जिंदाओं से इन टिकाओं से इन समाज के फैर के पत्थरों से अंटच रह के लिए एक मात्र अनभूत उपाए हैं और वो है हरी नाव तीन तीन महीने लगते हैं कोई लग जाए तो उसकी फसल पक जाए या तो कभी भी लगे और ऐसी स्थिकी जब आती है तब साधू असाधू से नहीं ड़ता असाधू साधू से ड़ता है पंजाबी चड़ गए महात्मा के सिने पर जवारानी जम्बू वार्खे जिके लिए पचारत लिया पिर महात्मा उस पर चड़ता और महात्मा एक रट लगाकर बैटा तिम गला पकड़ लिया उसका संता आप मिटाने के लिए भी कभी इस कठोर कृपा का परियोग करता है साथ विवेक के सीने पर चट गए थे मात मात चट बैठा सीने पर बोल राम बोल आंखे बार निकल जो आनी देन माराजे प्यला तो पिलियो पन छाते नावाल निकल गया पर शिरम्चु कह वे जे था वुई था आने ये वो पकिलियोई ना बोल एक बार बोल पर आटो दो आपने रजू कर वो पड़े बाकि अनुभव अगर तो आका हाचा स्वर निकल या उंकारा करे साई उहुँ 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 बोले कोयलिया कुहु कुहु नहीं उहुँ उहुँ अब जा जान पर बात आगई साथ और महत्मा ने ये साथ पकड़ा तब जब बोलने की हम्मत आई तब भो बला लाख करों ने एक बार भी राम नहीं बोलूँगा छोड़ दिया क्योंकि महत्मा को पता है बार एक राम कहत जग जई होत तरन तारन नर्द बकुला तारिद लगो लो एक बार साथू ने छोड़ दिया और क्षमा याचना की महत्मा ने माप करना पहिया बस मेरा इरादा सफन हो गए बोले एक बार बोले मुझे इतना ही करना जा खुश रहूँ साहब उसने पूछा जाते जाते कि बाबा एक बार में बोला फिर राम ने बोल रहा है एक बार में बोला तो इसमें क्या होगा और फिर देखना क्या होगा सालों लग जाएगे क्योंकि मैंने मेरे पेमाने से तुम्हे थोड़ी पिला दे मजबुर साथ मजबुर साथ माप करिए गाज बार बार आपको उठाऊ परवास साथ आपके पेमाने से जो पिलाने की बात आपने कही थे मजबुर साथ परवास साथ परवास साथ सॉरी वो रो पड़ा तो समंदर भी सूख जाएंगे वो मुस्कुराया तो फूलों के रस में उतरेगा आप खुद देख रहे हैं पुरिया वो रो पड़ा तो समंदर भी सूख जाएंगे वो मुस्कुराया तो फूलों के रस में उतरेगा मुझे शराब पिलाई गई है आँखों से मुझे शराब पिलाई गई है आँखों से मेरा नशा तो हजारों बरस में उतरेगा मेरा नशा तो हजारों बरस में उतरेगा तो बाप दन्यवाद मुले एक बार से काम बनेगा अब तू चला जाब बात हो गई मेरे पेमाने से तुन्हे पी लिया जा साहब सालों बीद गई यह आदमी मरा और जब वहां गया चित्र गुप्त खाता वही लिए खड़ा था रुको आपका इसाब करना आदमी पंजाबी जल्दी कर किसका पुत्तर है तू जा उलाने के तू कौनों दिकरो किसका पुत्तर है किथे गया था जा पुत्तर बुत्तर रहाद है तू सिदो जवाबाद बल्ले बल्ले करो जे बल्ले छोड़ने यार तू तो बता तो जो चित्रकुप्त था उसने इसाब किताब निकाल करके देखा कि उसने कभी हरी नाम नहीं लिया सादू शब्द से उसने विरोध किया सादू दर्शन और सादू की गर जाता था तो ये बस बिल्कुल विरोध में ही रहता था उसको तो खबर नहीं क्या दुर्गती होकी लेकिन एक बार सिर्फ बोला है कि मैं राम नहीं बोलूगा एक बार तो राम बोला तब उसको याद आया कि प्रल तुम्हें तब मिलेगा इस राम नाम का कभी मुल्य मत लेगा सादू जाते जाते कह गया कि मनाम नाम बेचना मत उसने चित्रगुप्त ने कहा कि वह एक बार तो राम नाम बोला है अब उसको तुझे जो लेना ले ले उसका मुल्य बाकी तो तेरे पाप ही पाप है उसका हिसाब बाकी तो उसको याद आया सादू का बाकी कि मुल्य मत लेना मुल्य मुल्य आप निरने करो हम नहीं करो मुल्य नहीं लेना आप करो अब चित्रगुप्त ने सोचा कि यहां कभी रामनाम के मुल्य की तो चर्चा आ घए हैंνη इस बात को तो कभी हुई हैंने तो उसने ये my लाज को बुलाया चितर कुपती ये my लाज आया बिले एक बारा रामनाम बोले उसका मुल्य के बुले वो तो कभी कऊस मद नो पाठ्टि पुस्तत महीं नहीं था हूँ, यह तो कहां से आया यह बाई, तो बोले यमराज ने का, आमको तो पता नहीं बाई, तो बोले धर्मराज आपको पुझा, धर्मराज को पुझा, धर्मराज ने का, यह भी हमें को भी पता नहीं, तो बोले पितामा ब्रमा पुरी रुष्टी निर्मान करते हैं उसको बुला, धर्मराज आया, यमराज आया, कोई राम नाम का मुल्य नहीं कह पा रहा है, तब ब्रह्मा जी आया, ब्रह्मा जी को सबने पुझा कि यादमी आया है, एक बार राम नाम बुला उसके हिसाब में, और मुल्य को, तो हम तो नहीं अब क्या करें बोले राम नाम का मुल्य तो शंकर जाने, निरंतर तुम अपुनी राम राम दिन राती, सादर जप हुआ नंगा राती, तो शिव जी को बुलाओ, तो भगवान बोले नात को बुलाया गया, महदेव आया, बाबाजी क्या है, बोले राम नाम का मुल्य एक तो शंकर जिया आप psychology निकाम में तो राम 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 रटता हुं मुल्ले के बारे में और मैंने कभी सोचा ही है कौन सोच मुल्ले के बारे में हमको जपने में इतना अनन्दायता है परिनाम की कौन सोच तो बहुले करे क्या और उसने कहा नहीं बोस मुझे एक बार बोला उसका मुली बता आपका नव शंकर जी है बता बर्मा जी पिता मा आप बता तर्मराज आप ए चितरकूप जल्दी कर फितर फितर पितर पितर बंकर ना तो शंकर जी ने कहा कि वही राम नाम की महिमा तो खुद राम जाने राम को बुलाओ बोले मुझे जल्दी हो रहा है आप लोग क्या कर रहे हो यहाँ एक तो इतनी दूर से आया हूँ पानी बानी का पूछते नहीं हो इसको बुलाए, इसको बुलाए, जल्दी मिरना ही करो ना, अब किसकी बारी है, बोले राम जी को बुलाना पड़ेगा, लेकिन राम नहीं आएंगे वहाँ जाना भुगा, तो तुम हुआ हो, बोले हम कैसे, आपको दिखाना पड़ेगा, कि यह आदमी है, वो पूछे कि कौ आप यहाँ इधर उधर करें, वहाँ करो, रिक्षा लाओ, टेक्सी, और बले टेक्सी बेक्सी यह नहीं मिलती, तो यह दोलिया होती है, दोली लाओ, बेठ गया दोली में, अब यहाँ तो उपाड़ना रकाहर कहां मिले, कौन उठा है उले तुम चार, अब शंकर, ब्रमा अधर्मराज, जमराज, चारोगा, और चुतर गवाँ पुतर, तो चोपड़ा लिकरा, पिछे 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 तो, डोली में बैठो, एक बार राम नाम बोलाता है, हाँ, गयंद चड़ायो सहाँ, अथी पर इठा दिया, देर देर चलना, हाँ, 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 हा अधर बाया पेर एक साद चलना, हाँ, मने माता हम वागे से, आहे मारखावन थी है यो, तमने मारवाए उसको, अब तो क्या करें, पसीने पसीने हो गए, लत्बत हो गए ऐसा, दोली में बिठा करके उसको लाया, राम धाम, तो बगवान राम के इद्वारपाल, इद्वारपाल, नाराहिन के इद्वारपाल, दोड़े, कि ये कौन है, कोई महत्व की व्यक्ति होगी, कि जिसकी पालखी, बर्मा, शंकर, धर्मा और यमराद, तो बगवान को पहले बता दे कि कोई ऐसा, वरना ठाकुर जी कहेंगे कि तुमने बताया ने, इतना बड़ा जिसकी दोली शंकर उठाए, तो द्वारपाल अंदर गया, ठाकुर बगवन, हाँ, कोई आ रहा है, धर्म, यम, ब्रह्मा और शिव, दोली उठाए, बगवान राम दोड़े, उठे राम, सुनि प्रेम, अधिरा, कहु पत, कहु निशंग, दोड़े, बहाराद, बहाराद, लोग आप, शीवधिया, दіर्म्राद, यम्राद, इसनेि आए, बोली जए को उठाए, आवाधिज पोड़े, आवाझ रा-घथा, नाभाद, दोड़े, इस के लिवगभभभつ और मेलास के लिभवभभभ созд, दोड़े, अवभभ, दोड़े, अवभभ, मोड़े आजाए ब्रमा शंकर पौरोखादु वो तेरे अंदर थे आप कोन है मैं राम आपका नाम मैंने एक बार लिया था अजी नदो बुलत विजी वकट तो बहुले हो दो आपका नाम मैंने उस मातमा के सामने लिया था वो आप है वो ले पके हाप ये वो ले हाँ तो वैस ये पूछ रहे हैं चितर को एक नाम का मुल्य मैं मुल्य राम ने कहा जा नहीं राम नसकही बखाने राम मुल्य जानता है लेकिन बोल नहीं पता रहा है तो बोले इसका निर्णे क्या आप तेरे सामने निर्णे कि तु एक बार राम बोला तो तेरे स्वागत में स्वेम राम को आना पड़ा है तेरी दोली को इन देवताओं को उठाना पड़ा है अब भी तुम उल्ल पूछ रहा है अब भी तुझे जानना शेश है साधू कभी कभी ऐसा उत्पात करता है जो जीव को वैकुंट के द्वार पर राम का स्वागत पाने का उसर प्राम करा देता है भरी उसका स्लागत करता है कहें करिये उत्पात अरम तो साधू संता अप्ताप परिताप मिटाता है लेकिन इन तीनों का क्रियात्मक रूप जिसको उत्पात कहते हैं वो कभी कभी मीरा के द्वारा हुआ नानक के द्वारा हुआ कभी मनसूर के द्वारा हुआ कभी शर्मत के द्वारा हुआ कभी नर्सिमेता के द्वारा हुआ लेकिन वो विश्व मंगल के लिए होता था जगत कल्यान के लिए होता था इसी रूप में साधू कभी कभी उत्पात करता तो मेरे भाई बहन में आपसे धर्म की चरचा कर रहा था कि धर्म की व्याज्जा क्या मनु तो दस लक्षन बताते हैं बागवतकार चतुरपदी वुर्षभ की चर्चा करते हैं मेरी व्यासपीट ने जो संतों की बात हैं जो निचो निचो करके ये तीन चरण निकाले ही तीन में से अब अवक्त में नतिना क्यों पहेनी मेडा ही किसे मेरी व्यासपीट ने जो तीन बाते रखी है सत्य प्रेम और करुणा कोई परोठा परो से भुख लगी हो तो अच्छे ही लगते हैं लेकिन कभी-कभी हम स्वयम बनाएं बले कैसे भी बनें लेकिन उसका स्वाद बिलग भी होता है तो ये सत्य प्रेम और करुणा धर्म के ये तीन लक्षान अध्याच्म जगत के तीन सूत्र और मुझे पूछा जाता है कि अब उनको कम कर से मैं कम करना नहीं चाहता सत्य में प्रेम करुणा समा जाए यदि आप ऐसा चाहे तो ठीक है प्रेम में सत्य करुणा लेकिन सिद्धान्तों में उसकी चर्चा करो तब मिल नहीं बैठेगा बहुत सत्यवादी कभी-कभी प्रेमी दिखाई भी न दे कठोर दिखाई दे देखना बहुत सत्यवादी आदमी इसलिए सत्य के साथ प्रेमी होना बहुत आवश्यक है और कभी-कभी बहुत सत्यवादी करुणा से दूर रहता उसकी करुणा कभी-कभी करुणा तो होती है नहीं होती ऐसी बात नहीं लेकिन कभी-कभी कठोरता बहुत गांधी जी ने सत्य की उपासना की लेकिन नौखली में इतना उत्पात इतनी कतले आम हुई और वो एक पत्थर रखते थे नाते समय गांधी बापू पैर घिसने का पत्थर रखते थे वो एक पड़ाओ से दूसरे पड़ाओ तक यात्रा होई शाम हो गई पहुँचे और मनु बेन गांधी का दाइत वता बापू की छोटी चोटी चीज भी कहीं भूली ना और मनु बेन गांधी वो पत्थर भूल गई और साइंकाल बाप वो अपनी पैन अपनी जो बहुत कम बस्तू रखते थे लेकिन एक पैर घिसने का पत्थर मनु बेन भूल गई मनु बेन गांधी हमारे मुवा की बापू जिसके कंदे पर हाथ रख कर चना कर दे दे बहुत सेवा की मनु बेन इसकी उसका सवराष्ट क्षेत्र है जांदी जी का भी सवराष्ट क्षेत्र है तो बापु के स्वभाव से परिचित थी तो बापु ने कहा कि मेरा वो पत्थर वो बापु स्वभाव से परिचित थी बापु वो तो मैं भूली मेरे साथ रहने वालों को ये छोटी भूल नहीं होनी चाहिए संगी साथी थी कब आप हम जाए बोले नहीं जिसने भूल की वो जाए तो किसी ने कहा कि हम साथ जाए साथ नहीं वो अकेली जाए साथ कतले आम हो रही थी जिस समय रक्त रंजित था लौक उसी समय अंधेरे में मनु बेन को बेजते हैं छे साथ किलो मीटर के कितने किलो मीटर दूर की बात थी और वो गई साथ और दो चार गंटे के बाद वो एक पत्थर लेकर तब लगता है कि सत्य यहां करुणा का निर्वा कर सका की नहीं अब बापू की मान सिखता बापू जाने हम कोई जज्मेंट नहीं देंगे उस पर लेकिन एक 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 बहुत दूर खड़े रहकर एक साक्षी बनकर सोचते समय लगता है कि करुणा जरा कठोरता ज्यादा देखती इस कठोरता में भी उनके कुछ अर्थों होंगे हम उसकी समालोचना न करे इसलिए मेरी मान सिखता है कि तीनों जरूरी है सत्य भी हो प्रेम भी हो और करुणा भी हो इस धर्म को राम ने अपना वरत बनाया है राम विग्रहवान धर्मा साधू सत्य पराख्ट परावान राम सत्य मूरती है यही धर्म वरत है उनका राम ही केवल प्रेम प्यारा राम प्रेम स्वरूप है और राम करुणा करंतम श्री राम चंद्रम शरणम राम तीनों का समनवीत रूप भगवान राम है यही उनका धर्म है और मैं कुछ दिनों से कह रहा हूँ ऐसे हैसे कभी कभी चर्चा आप कथा तो नहीं थी तो ऐसे बुलता रहा था कोई मिला कोई चर्चा चले सत्य प्रकाश है आप डिफर हो सकते हैं आप इससे अपना चिंतन दूसरा रख सकते हैं स्वागत हैं लेकिन मुझे मेरी कहने दो मेरा मानना यह है सत्यप्रकाश उजाला असत्यो माहे थी प्रभुपरम सत्ये तुनाई जा तुरंत उपनिशत की रुचा को गुजराति में उदा हंधारे थी प्रभुपरम तेजे तमसो मा जोते हैं सत्य प्रकाश आप सोचिए गाजरो यह आपका हुम वर्क है आपके लिए मुझे लगता सत्य प्रकाश प्रेम जल है प्रकाश सत्य प्रवाह है प्रेम इसलिए वहाँ प्रेम में कभी कभी आप उजाला कम देख पाओगे इसलिए तो लोगों ने एक बड़ा स्थूल अर्थ है में इससे सहमत नहीं इतना लेकिन फिर भी लोग कहते हैं प्रेम अंदा होता है अंदकार बहुत उलजने बहुत कठिना बहुत मुश्किल बहुत मुसिबतों से गुजरना होता है प्रेम के पर इलाही काश गमे इश्क काम कर जाएं जो कल गुजरनी है हम पर अभी गुजर जाएं प्रेम एक बहुत बड़ा अगिनात यात्रा है वाँ अंधेरों से टक्राएं लेकिन है प्रवाह मैंने जरूर मैं मेरे द्वारिका का निवेदन याद करूँ कि प्रेम का भी एक उजाला होता है एक संद द्वारिका ना दे बुड़े प्रेम की एक अपनी रोश्नी लेकिन वो जिस अर्थ में मैं प्रकास शब्द बोलगा हूँ यह एक अकथनी या जिसको वरनीत नहीं किया जा सकता ज्यादातर हम लोगों का नवो प्रेम प्रवा है भक्ती जल है राम भक्ती जल मम मन मीना प्रेम पानी है दो देता है सत्य उजाला है साप साप सब दिखाई देता है और प्रेम जल है जो अंतह करण को दोकर मलीनता से मुक्त कर देता पिर से सत्य प्रकाश है प्रेम प्रवा है जल है और करुणा स्वभाव है करुणा प्रकाश भी नहीं करुणा जल भी नहीं वो स्वभाव है करुणा जिसका स्वभाव हो जाए न उसके मजबूरी हो जाती है कोई कुछ भी करे वो करुणा ही करता है यह स्वभाव है अतिकोमल रघुबीर स्वभाव करुणा स्वभा कम उसको उजाला मत समधना इसलिए दिपावली के दिनों में जो ये सुत्र गुम रहा था कि सत्य से कमाओ प्रेम से इकठ्था करो और करुणा से बांटो सत्य प्रेम करो सत्य से कमाओ बेहिमानी से कमाओ नहीं सत्य से कमाओ वरना एक लाग पचता एक करुड पचता हजार कथा रह गए मूडी चली गए मुंडी रह गई सर पर कर जा कितनी अच्छी बात लगी सक्च से कमाओ प्रेम से इकठा संग्रह करना है तो प्यार से करो कि मुझे करुणा से किसी को देना है इसलिए मैं इकत्रित कर रहा हूँ तो यह मुझे अच्छी बात लगी सक्च से कमाना प्रेम है प्रवाख करुणा है स्वभाव इसी है राम का धरम यही है प्रभू का ध्रम और वही धर्म भगवान शंकर ने निर्वाख गिया है सीवत साम को रघुपाती ब्रत धादी जाओ बाप सीवत साम को रघुपाती ब्रत धादी अरे सीवत साम को रघुपाती ब्रत धादी सीवत साम को रघुपाती ब्रत धादी बिनु अघर्ट जिनी सती असनारी बिनु अघर्ट जिनी सती असनारी तो राम का रघुपती का ब्रत है सच्य प्रेम करुणा थ्वा तो दर्म के रूप में एक वचन एक पत्नी एक बावान यून का ब्रत है और शंकरी इन तीनों चीज को सच्य प्रेम करुणा को निर्वहन करते हैं। परम प्रेम नहीं जाए तजी कीए प्रेम बढ़ पा शंकर का प्रेम अरघुपती का व्रत निर्वहन और मुधा बचन नहीं इष्वर शब्द जहांभी शास्त्र में पड़ोे पहला संकेत शंकर की और है इश मानी शंकर इश्वर मानी शंकर के प्रतिही शब्द है राम कि इश्वर है अवस्य परकिन इश्वर शब्र उच्छ की मानसिक्था में शंकर की उर संकेथ इश्वर इसलिए सत्व स्वरू है शंकर ये व्रत सत्य के रूप में और करपूर गवरं करुणा वतारं संसार सारं भुजगेंगाराइद सदावसंतं तो भगवान राम के सत्य प्रेम करुणा के व्रत को व्रती बनकर भगवान शीवजी ने स्वाबाप्ति निराकार इश्वर ने साकार रूप में सिद्ध कर दिया तो शीवरूपी धर्मना एजी नेत्रो प्राण चे शीवरूपी धर्मना नेत्रो प्राण चे सत्य प्रेम करुणा पूर्ण चे सत्य प्रेम करुणा पूर्ण चे आरोग्य जीव का शरीर का स्वाभाविक धर्म है लेकिन किसी कारण वश हमारा शरीर अस्वस्थ हो जाता है स्वास्थ्य हमारी स्वभाविक्ता लेकिन फिर भी किसी किसी कारण वश खाना ठीक से नहीं हुआ आर व्यार ठीक से नहीं हुआ कुछ पचा नहीं कुछ रियक्षन हुआ कुछ विकार पड़े और हम अस्वस्थ हो जाते हैं सत्य सत्य है लेकिन सत्य का भी एक रोग है प्रेम पूर्न सस्थ दशा का नाम है कल भी शायद में प्रेम या तो परसो कहा प्रेम एक ऐसा तत्व है बहुत कुशल है जो उत्तरदाईत और करतव्य का निर्वहान करने में बड़ा कुशल का प्रेम लेकिन प्रेम का भी एक रोग है जैसे तंदुरस्त से तंदुरस्त आदमी को भी कभी सरदर्द हो जाता है क्योंकि शरीर है वात पीत कफ की मात्रा में कुछ गरबढ होते ही शरीर अस्वस्त हो जाता है ऐसा हमारे आयूर्वेट के रिशियों का निदान है कुछ रोग है करुणा स्वस्त स्ववाव है लेकिन उनका भी कभी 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 कुछ रुगनता आ जाती है अपड़ें तीक है काम तो कारे बांदना पने जरा आज जराता है अहक लागे जरा शरीर भांगे जरा शरीर भांगे जरा कठे वाड़ी लोगों के शूद अजरा डिल भांगे जरा डिल नहीं दिल दिल तो अपड़ाओं से है दिल कुछ अच्छा महसूस नहीं कर रहा है सत्य का रोग सौने को काट लगे सौने को कभी जंड लगे सदियों तक पानी में रखो सोना सोना रहता है और हम कहते सत्य सोना है नहीं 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 सोने के आवरण में ढख गया है रूपनिशत की जो रुची है सत्य का रोग सत्य का थोड़ा रुज सुवर्ण है सत्य सोने के पात्तर में ठख जाता है बिलकुल स्थूल रूप में देखो ने जाएब तो रूपिया जोई ने भलभला सत्य छूड़ी देज़ क्योंकि बस तु समझने के लिए स्थूल में जाना ही पड़ेगा सत्यम्परम धीम ही बड़े बड़े सत्यमूर्थी भी अमारे भावनगर के अपने कौन हो नाम भूल गया कोई जमीन की बाद थी थोड़ा एक एक वाग के गलत लिख दे तो पंद्रह एकर जमीन बच बच जाती थी उसने कहा कि मैं इसा दस्ताविश करू तो मुझे त्रिभुवन का राज मिल जाए तो बड़े नहीं तो बड़े पंद्रह एकर के लिए मैं असच नहीं कर सकता कोई कोई ऐसे निकलते हैं लेकिन सौने को सत्य को जब सौने से वो अवरुत रहता है कभी कभी स्वर्ण संपदा प्रलोभन सत्य के उपासकों को भी थोड़ा इधर उधर कर देता है सौभाव उनका हिलना नहीं है लेकिन प्रलोभन कई लोग नहीं है नितिवान होते हैं सत्वान होते हैं दयावान होते हैं लेकिन थोड़ा स्वार्थ उसमें थोड़ा थोड़ा गरबढ़ कर देता है तो बात में कहा करता हूँ पिर एक बार दो रहा हूँ कि बिल्ली को मुह पे लाली लगवाई, सौने के गहने पहनाएं, बदाम पिस्ता वाला दूद पिलाया, केसर डाल कर पिलाया, चांदी के सिंगासन पर बैठाएं, चनिया चोली पहनाएं, चुनरी उड़ाई, काजल बाजल लगाया, पाउडर बाउडर किया, वैसे चेहरे क बाड़ा मंजन किया, नुपूर पाजेद, क्या काव सब्द था? गुंगरू, वो पहनाएं, गुंगरू पहनाएं, बाजुबंद पहनाएं, कंगन पहनाएं, जो हमारे जिजा बाई ने पहने थे, ऐसे सब अभूशन पहनें, गुगरियां पहनी, कटिमिखला बांदी, स अब तरह था, सुंदर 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 हुई, ऊपर एक छट्र लगा दिया गया, छड़ियां पकारी गई, और बड़ी शालिनता से बिल्ली जी विराज रही थी, तब तक, जब तक चुहा नहीं देखा था, चुहा देखते ही सारी सभ्यता, कभी कभी, कभी कभी, कभी कहीं कहीं स्वार्थ आता है तो थोड़ा चुक जाते हैं सत्यसंकलपित जिसने जीवन को मुझे लगता है कि सत्य उचारण यद्भूत बस्तु है लेकिन आद भी कभी कभी चुक कर जाता है जब तक सत्य का उपासक सत्य रूप न हो जाए मीरा को आलोचना उसके प्रेम के बारे में क्यों असर न कर गई क्योंकि मीरा महिला मिट गई थी मीरा स्वयम प्रेम बन गई दे अश्वरजनिश जी का यह वाद किया मीरा ने कृष्ण को प्रेम किया कृष्ण ने मीरा को प्रेम किया नहीं मीरा स्वयम प्रेम हो गई कृष्ण की राधिका राधिका मन गई इस नहीं अपर लेओ नहीं अब लेओं नहीं जब तक आदमी स्वयम सच्य रूप नहों जाए तक तक कभी कभी उसके कुछ आवरणों को जंग लगने की संभाव ना है क्योंकि सत्य का सुरक्षा के लिए यदि आप कोई संदूक बनाएं एक लोहे की एक तिजोडी बनाएं उसमें रखे तो जिसके आधार पर सत्य है सुरक्षीत उस आधार को इस आवरण को संभावना है जंग लग जाए क्योंकि वो वो दातो नहीं है अच्छे आदमी के अगल वगल में जो रहते हैं उसके कारण कहीं कोई दाग लगने की संभावना है हाँ तुलसी ने जरूर कहा कि बिधि बस सुजन कुसंगति परही पनी मनी सम निजगुन अनुसर है लेकिन फिर भी कहीं जंग लग सकता परवाज साब ने अभी फरवाया ना कि दाग लगे न लगे वो और बात है लेकिन उसका कीचर खाली हुआ उसने जो अपनी गुराईयां अपनी कमजोरियां अपनी अपनी जो बदविचार जो निकाल दी है निकाल दी शो विद्यसाई जिसको अनियाली सुगंद कहें चे काटाने अनियाली सुगंद तब कंटक भी पुष्प का परिवार लागे चे मने कंटक भी पुष्प का परिवार जैसा लगता है आलोचक भी अपने लगने लगते इस यह अनियाली सुगंद चुभने वाली सुगंद शायर कभी कुछने कुछ शब्द ब्रह्म के साथ नाच सकते हैं निरत्य कर सकते हैं उसको अधिकार तो सत्य का एक रोग सुवर्ण है हो न रहे इसलिए सीता सत्य है लंका में और लंका सोने की है और श्रीहनवान जी इस लंका को जलाना चाहते हैं ताकि आवरन खत्म हो जाए सोने से ढखा हुआ सत्य अनावरन हो जाए अब प्रेम प्रेम का भी रोग है लोग कहते हैं प्रेम स्वईम रोग है क्या रोग लगा बैठे हैं हुआ ख़यूए प्रेद युट्सक जाफ उल कई धन्मुट कुरान अबड़ प्रेदिन निए एक्लिक नग्युंट अल्ग में युट्टिन अजनगन करोंदि इन इत्रों कर बीमिहेर्ड था थाफ्या थाफ्यूम् हिसंवित्न प्रेद्ध कर दोड़् थाफ्यूम् प्रेम का एक रोग है यह बहुत कठी नुसुत रहे साहब यह तो आप परिवार की मैं सब को परिवार के जैसा समझ रहा हूं आप सब मेरी ममता के पात रहे इसलिए मैं आपके साथ यह शेयर कर रहा हूं प्रेम को लोग कहते हैं प्रेम रोग है हमको प्रेम रोग लगा ऐसा लोग यह ठीक है बिलग बिलग अवस्थाओं की बात है प्रेम की अवस्था समझनी पड़ती एक साधारन प्रेम होता है एक स्वस्थ प्रेम होता है एक सिद्ध प्रेम होता है राम भक्तिरस सिद्धित बायह समय इस सिद्ध प्रेम का उदा साधारन प्रेम जिसे एक पती पतनी, एक मित्र मित्र, बाप बेटा, साधारन अच्छा है, साधारन प्रेम व्यक्ति को ही गदगदित कर सकता है, लेकिन इस से उपर थोड़ा उपर उठा हुआ प्रेम, अपने अगल बागल वालों को संक्रामक प्रेम होता है, और उको जैसे प्रवाज साब निका कि आख जो नमी थोड़ी सी, नम गई, कुछ आशो आगए तो समंदर सुख जाएंगे, बहुत परिसर को कवर कर लेता है, लेकिन तीसरा सिद्ध प्रेम है, वो पूरे अस्तित्व को डुगो देता है, पूरे अस्तित्व पर उसकी असर हो, तो साधारन प्रेम मनी है दुरलब है, पति-पत्नी के बीच में, मित्र-मित्र के बीच में, जो प्रेम होता है, वो मनी है, और मनी दुरलब है, सब के बात, मैंने तो मनी देखा भी नहीं है, अत्ते कमने मनी नहीं देखा, आ मनी देखे, मनी जो ख़दानों से निकलती है, अमने देखा, कभी देख प्रेम का मिल रहा है साब, ये थोड़ा भी हो तो भी बहुत है, छोड़ी खट मीटी होते है परिवार में ती इस से क्या, थोड़ा प्रेम बच जाए, हाँ, जिसको याद कर, जो मिल गया उसे याद कर, जो गवाया आश्मान गाता था उसको भूल जा, जो पाया है उसको या पत्निय पतीन पूछु के मरी जाओ उपसी तम मारा माट सूखर सो के ताज माल करेश ताज माल करेश हो कहा क्यारे करेश हो के तो मरी जाद तो नहीं जाला तार पतभू पड़े पती जाओ पसी प्लोट रहे खो साधारन परे इस से थोड़ा उपर उठा प्रेम साधारन प्रेम मनी है दुरलब है इस से थोड़ा ज्यादा प्रेम उपर उठा प्रेम चिंता मनी है मनी है लेकिन चिंता मनी ज्यादा कवर करता लेकिन सिद्धों का प्रेम भरत का प्रेम गोपियों का प्रेम कौस्तुब मनी है वक्षस्थल पर जिसका स्थान प्राप्त हो जाता है एक कौस्तुब मनी है भगवान कृष्ण अकेले बैठे कोई भी गिर्द में आये हो एक अपना प्रेम है गुब बाल को साथ गायों के साथ सब के साथ वो उसका चिंता मनी प्रेम है लेकिन रुकमेणी राधा आधी जो स्तर के प्रेम की बात शास्त्रों में कुबजा आधी आधी पात्रों यह भागवत के पात्र लेकर आप इन सुत्रों सिद्ध कर सकते हैं साथ निशन्यगे इतम तदनंग वरधनम श्रिमत भागवतकार कहते हैं साहिव यह प्रेम की स्तर है साथ लेकिन रुकमेणी का प्रेम के साथ भगवान अमर तुलसी साम में जो देवताई बाप उयादा तुलसी साम में रुकमेणी के बेठा है दूंदर आओ पर दूर बेठा शाम यहाँ बेठा मंदिर में रुकमेणी दूर बेठा है ओशो ने वाँ सिबीर किया जब आओशो रजनीश जी के रुकमेणी गुमते थे तब तुलसी साम में उसने एक सिबीर किया रतुभाय अदानी और यह सब ने मैंने उस समय में छोटा आखबारों में पढ़ा था सालों पहले के बाद वहाँ रुकमेणी दूर बैठे रुठी हुए चिंता मणी है लेकिन राधा अथ्वा तो वरजांग नाओ की तदनंग वरधनम जो चर्चा भागवत कार कर लेते हैं गोपी प्यार की धजाहें उस सिद्धों का प्याम भरत आदी महापुर्शों का प्रेम किस तो प्रेम में भी एक रोग है और प्रेम का रोग क्या है वो प्रिप्या मैं आप से जनना चाहूंगा दकान आपने आउर तो एट बोलुए तो जवाबज आप पहूंगा विरा विरा उसका रोग है ठीक है दकान का मानना प्रेम का रोग विरा है चलो अची बात और कोई बुलना चाहेगा पांथ मिनीत आए एक बज़ने में फिर मैं पूरा कर दूंगा और रामा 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 राम प्रेम के रोग के बारे में प्रेम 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 अरी आज़ नहाँ को भी अज़ अबंगर भी अखेज पान अनिद्रा अच्छे जया आच्छे आदमी सोनी पाता वो वी एक है आधिरात निखंड की लोग नगर के सोए जिसको चिंता यार की वो कहां से सोए तो प्रेम्याद मी निंद चुरा लेते हैं तो वो भी एक करोग है लेकिन अभी अजी मने मने संतोष्था यहो तो मार जवाब दें अपने संतोष्था हो तो आमड़ा में से शाक बजी लेवा कर दोगे हैं तो मैं बैन हने दोगे ăष्ड है झाहर हिए आने आच ड़ा आ। टोगे पांच रुपए कि यहहो घच स्टुद हो यहिए आने 880 रूपए मैं दोगें जैन्य मंचार के तो टोग principle तो टोगें आपका आपका भा उसुंचा ए लेकिन माराहिवी दोगे मैं य प्रेम कारोग जाइछे रहार वेवार पागल पन प्रेम कारोग पागल पन सब्सक्रा पन मो, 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 प्रेम का प्रेम का है, मन है प्रेम अपने आप में एक रूग है junior इना रोग थेक है, हन्तजार इनतजार यार बहुत जुन्दर यार मैंने गलत कहा था शुरूत में काप सब ग्यानी है हां माताच बोल बोल तू बोल सुनो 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 माताच आप काप सुनो प्रेम से गंगा बढ़ी है देख गंगा बादी तरी खूर नीचंदी शा और जोड़ी लेवाज उजीग यहात जोड़ा है हमाता ही क्या बोल दे प्रेम गंगा भारी हां मिलन तारे प्रहमिना बाराबा से शेविश्ट नहीं अच्छा चलिए अका तारे नहीं बस आप जोड़िए बड़ पाप जेग हाँ पता करें कारोग कैंसर मतसर मनें कोड़ अवज अवर किन चलिए हाँ परेम करोग कैंसर थी एक भार थाइप अपर एक नहीं थार। नो को दुआ ही इन कौ Ст Bear देन कैंसर या जंण जनम रहता है हाँ हाँ सामर प्राइब शाँ मौट नाँ विर भूभर भूभर बद़्या ठ्शो सामर शाम मौट सी तो कामी सी दो याँ मौट मौट विवा जसा paper शीम कि एंगसा करंग की मत जून मैं हिएऽ और फ्रूदत्अ मगनता अगनता लिनता क्या रुदन रुदन स्वार्थ है भेड़ व के आचरकी । इन बहुत शरू करोई है लगज्य आज़ा शरू करें और इफ शरू करें liegen bet बद्धिन करें को niece भुथ की बातसरव करनो भुथ की बातसरा काल शरू करें है रात को ग्याराव जे को देवा देखा तद दिवा हैं ने खाए तैर यह आपनों अंधा पूर्ट भूत सब भूत की बात करेंगे और प्रेम की चर्चा चर्चा करेंगे देखा किसी नहीं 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 बहुत-बहुत स्वागत हैं आप सब के मंतवयों का बहुत-बहुत शुक्रिया आप सब का बस अब कोई नहीं बोले है इसलिए एडवांस में श तुलसिदास जी ने दोहावली में लिखा है प्रेम का रोग प्रपंच है प्रेम शरीर प्रपंच रुजा तुलसिदास जी ने दोहावली रामान साथ प्रेम शरीर है और प्रपंच करना वो उनका रोग है प्रेम तो सब में है लेकिन प्रपंच के कारण हम प्रेम को रोग ग्रस्त कर लेते हैं प्रेम स्वभाव है प्रेम सब में होता है प्रेम बीना एक शाखा प्रशाखा भी नहीं होते ही नदी बहती है प्रेम के कारण शाखाएं फूटती है प्रेम के कारण लेकिन प्रपंच उसका रोग है तुलसी कहते हैं ये व्याधी बढ़ती जाएं इसलिए सुबैद ही किसी सद्गुरु को वैद बना करके इनका हिलाज करा लो कि हम प्रेम भक्ती में कहीं प्रपंच प्रवेशन कर जा ऐसा मेरे गोष्वामी जी का एक वक्त प्रपंच नहो जितना प्रेम हो लेकिन प्रेम में प्रपंच नहो प्रपंच प्रेम का आप सब के जवाब में खंडर नहीं कर रहा हूं लेकिन मुझे तुलसी का ये जवाब आपके सामने रखना था इसलिए मैं आपसे भी जवाब प्राप्त करना चाहता था, आप सब को धन्यवाद, तो प्रेम का रोग प्रपंचता है, सत्य का रोग कभी कभी प्रलोभन स्वर्ण मुद्रा है, और करुणा में रोग नहीं होता, फिर भी कभी कभी करुणा वान भी कुछ अच्छे कारणों के लिए कठोर बन जाए, स्ववाव है करुणा, नहीं हो सकता, फिर भी मातु चिराव कठीन की नाई, जिमी सिसुतन ब्रन हो ही गोसाई, मातु चिराव कठीन की नाई, जदपी प्रथम रोवई अधीर, बालत बैसे रोएगा, लेकिन व्याधी ना सहित, उसकी व्याधी म इसलिए गनतिन सो सिसुती करना, तो बाप सत्य प्रकाश है, प्रेम मेरी समझ में प्रवाख है, जड़ नहीं होता प्रेम, गितावली रामायन में आता है, राम और भरत जब बिलग होते हैं, भरत जी जब राम से बिलग होते हैं, सब की बुद्धी विशाद मही हो गई है जड़ चेतन सब और तुलसी ने वहाँ लिखा कि एक शीला प्रवाहित हो गई है, प्रेम जड़ नहीं है, प्रवाहमान कर देता है, प्रवाहि है, पानी है और करुणा स्वभाव होता है, यही पाड़ी प्रेम शीवर्वर्विधारा नेत्रो त्राण चे सीवर्वर्विधारा माया नेरो त्राण चे साथ्य प्रेम करुणा पूर्ण चे साथ्य प्रेम करुणा पूर्ण चेदी साथ्य अभय प्रेम त्याग में लावे करुणा वंतने आचना वे जी करुणा वंतने आचना वे करू नावन करने आच नावे करू नावन करने आच नावे माने सकल धर्म एज सारज पेछे सकल धर्म एज सारज पेछे माने राम कथामा बापू मोरारी कहे अब को नहीं करिता आजे यहने लेक्यों इतले शब्द रापू राम कथामा बापू मोरावी कहे ओ सिवरू की धर्म नावे त्रो प्रान चे सत्य कलाक नो काटो प्रेम मिनित नो काटो प्रेम मोरावी कहें जीवन नी घड़ियाल ना त्रण काटाओ सत्य कलाक नो काटो प्रेम मिनित नो काटो अने करुणा इसेकंड नो काटो वहती रही जोई करुणा ने वहावता रहे जीवन माँ प्रेम एक कदम आगणवत से प्रतिक्षन वर्धमान होगा और जिसका प्रेम बढ़ता रहेगा वो सत्य तक के एक घंटे के काटे तक अपना मन्जील सर कर से पेटाब मन्जील अने कोई पन घड़ियाल चौविस के लाक माँ बेवक अई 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 आटकी गई अई खोटी पुड़िगए तो बपोरना बार न रातना बार अबार अबे मता हाँ अचुट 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 बोले तु ये को खथ तो बोई सत्य प्रेम एजी करूँ आप जदी चाहो तो इन तुन स्थूत्रों से बेड़ा पार हो जाए कुछ करने की ज़रूरत नहीं परते सत्य प्रकाश प्रेम प्रवा करूणा सोभा आप सब को मेरा प्रणाम आज कथा यहां विराम ले रही हैं लेकिन यहां से उठे इससे पहले कुछ मिनिटों के लिए बाहु से महारास्ट को याद करें विठो वारुकमार विठो वारुकमार विठ्छो वारुकमा, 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 विठ्छो में विक्तो बादुति। लिक्तो बादुति हुआ इस्भादुतिा, विक्तो बआरुति हुआ विक्तो बादुतिश केसे हुआ विठो वारु तुमान। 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 इतो बारुक माई इतो बारुक माई इतो बारुक माई अलिलना मदान करें और रामाराम राम इतो बारुक माई मुझे प्रड़ूब दिग्पनु furniture झार्या झार्य वे सी थार्याote कնतर्या झार्याई W से प्रोच की रखरण प्रम्सो कि श artika मुझे ग्रामि आर्या झार्या問 धी क्किषब झाल पूबनाल पूटाब हुटा जो जबसे हुटाब हुटाब भीधितारभ यूटाब करतार प्रोस्ट प्रोस्टा हर श्रुट। Kṛṣṇa, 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 Are Rāṁ, are Rāṁ, Ām time and hour, are Rā. Hare Krishna! Hare Krishna! Krishna Krishna! Hare Hare, Hare Rāma. Hare Rāma Rāma स्वावन थनाय संकत्र हराना मंगलत मून लखियो मंगलत मुझा सीटा साइट यह तर्ये पसे हो सब्सक्राइब तीसरे दिन की राम कथा यहां भी राम ले रही है कल सुबह साड़े नौ बजे फिर बगवच चर्चा करेंगे आज मैं मेरे निवास पर किसी को मिल नहीं पाऊंगा इसलिए इकरिप्या कोई आने का कष्ट न करें फिर कल अनकुल होगा तो समय दिया जाएगा आज मुलाकात यानि मिलना नहीं होगा प्रिप्या इसका नौ धले इसकी तो कल सुबह साड़े नौ बजे फिर बगवच चर्चा भाव से बोली राम जंद्र भगवान की जे श्रिवार्त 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 भगवान की जे सथा गूरू भगवान की जे ओ कि नम्हा आप्रवान की जे श्रिवार्त श्रिवार्त श्रिक्तिश्चा यौिद्स श्र्क्तिश्तिश्तिश्ट्वे एपले नहीं हो गुण 10.00 नाय सिजे उसका वब रवायल कुम्राइब सदाप अतारन रूम्त अतुमां कामर्द बचनगवे जरिक्ले अस्कती सादर विजुम्पते निवार सुनम उतात जेहकारन आयाउटो सभगयोगर्स दौपा देति परम पावर्त वराशंगे उपोर संट नाता अब श्री राम का तिफा उन्स दास्तों आगरकात सुनावो हुँ ओरीपा दवारीपो अन्ट गर्वर्चे विराबिने का सरल सुपय मस्कर सुनेपो भय उतासुमद पर्म उच्छाहा लाग कहे रगुपति गुदगा रत्मयति अनुराग भवाने राम तर्ख सरताई सुपताई अन्नारद करमो अपाराख सुपयरावन नवताई रभु अवतार्ख आपुन गाई जवजित गजिवन रारत गई गिरिवदिने मनमा पर्मोथाई रिशियागवन कहे सुपुनी स्री रभु भी रभिवाः राश्र स्पन्व पुर्वासिंतर गिरह विशादा ग्रैसि राम लचिमन संबाद रिप्न गवन केवत अमुरागा सुपुनी रिवाष प्रयागा बानमीक प्रवुयर अवर्माना इंक पुर्दिने मसनताई सचिवागवन नगर्णु पमर्णा मर्तागवन प्रेम प्रवुयर अवर्माना इंक प्रियाशंग पुर्वासिंतर गवर्त गरेज्यंक पुना पुन्य अगुपति पहुविरी समझाए वेपारु पावज तुर्या अरत रहनि सुरुपति सुथकर्मी प्रवुरु अवर्माना इंक पुन्य विरादवद जैई पिति प्रेहत जी सरमंद। बरनिशुती शण प्रितम्पुनी प्रवुर अगति सरमंद। प्रैजंडक मन पावन काई गीधमयत्री खुन्तेईगाई फुन्क पुन्पुपंच बटी कुदबासा बंधिय सलमंद। पुनिलचिमन उपदेशयनूका सुरुपंका जिमिचिनिकम। मरदूशन पढ़वुरिबखाना जिमिसम्रमुपसान। यसक्रन्दरमा इस्वतकाई जैगि दिवाई दोचं। सिलिभाया सिताकर घरनाश्री रभुवेरा जिरावकवा। पुन्क पुगेधक्रियाजिनुकी बजिकबान्द सबनाई गति। पुरिबिरह बरनक रभुवीरा जैगिनिक्रय सरोवरत। पुन्यारत संवाद करें मारुति मिलन प्रसं। पुन्सुक्रिव मिताई भालिप्राद करन। पुपिति लत्तर कहुपितर हैल प्रवर्शन बार। परनन वर्शा सर्वयर। नाम रोश पुपताई। जैगिति कभिपति कीश पठाए। सीता खोज सकल जिसगा। धिवर प्रवेश किन्ह जैवाति भपिन बहोरी मिलास। पुन्दब कखा समीर कुमारा नाग्रत भयुपयोजिया पार। पुन्दब कप्रवेश निमिकिल्हा पुन्से जैदी लजिदी। बनुजारि रावन ही प्रवोदे पुर्दै नाद्यो पर पर। आये कप समझान गुलाए बैदैने कैट जल्षू। चैन समेक जफार गुदे रावुत जैजाए भार। पुन्दार्वेश निमिधियाए सागर निक्रफताई। पुन्दार्वेश निमिधियाए सागर निक्रफताई। पुन्दार्वेश निक्रमरन मिनाना रगुपति रावन समर बखान। प्रावन बदमंदो जरिसो का लाद गभीशन देर सोगा। का रगुपति मिलग बहोरी सुर्न इक्रफति रुफति खत्रवित। पुन्दार्वेश निक्रिम पकाद। बखान। गुन्दार्वेश। बाइस भुसर चरित शबखा, तैस्ट वहोरी रामय विशेका, पुरबर्णत मुपनी पियमे, राथा समझत भुशन वखांती तो इंदूसन करी जवान, तूसब राम कथा ख़द नाहाथ, रचल्मन परमुता, तैस्ट वहोर संदे, सुन उसकल रगुबध चरित, भयुदा प्रसाद वायथ रखाण स्रिकार्श्री मनमाराइडी, आरती श्री रामय विशेका, तैस्ट वहोराब चुदा रूध श्री तो इंदूस्री नाहाथ जुदक मुदाभि उन्दूसरी आरती श्री प्रामय विशेक्षि गामत नम्मा विकमु नारत पारती विज्ञान विसारत सुकसन कादी शेशरु खारत परमपन सुत इरती विकमु आयती श्रीव रामायकी श्रीव गामत वेद पुरा अश्क नस चौशात सवर रंधर पोरस मुनित अगानसं अनको सर्मस आयमस संबत सम्मत समदी आयती शेव रामायकी लामत संतत शंभु भवानी खरुगत संभवत मुनि विज्ञानी प्यास आयती वर्ज वखानी विज़न केंदी वारती श्री रामायकी श्रीव अरहारानी विशैरा सफिरीगी सुरागाः श्रिंगार मुक्ति जूबति जिदी दालार्मारो गुडवरावत पूरियमी दी आतमाक सरेवसरी विकुन शिदे साघात जीशे一ग, तावा जीशे कीया सिकलियद लुकल शिदे साघात जीशे रामयंची आ कियू रामयंची रामयंची कर दो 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 कर संपती विपती सव निमाथे ओचिंता नियावी फड़े संपती विपती वे संपती विपती सव निमाथे ओचिंता नियावी पड़े ए सद गुरु चरणे दास सोके नाम वाला में नई नड़े अरे सुख दोग आले हरी नी निचावडे मन ने धर्पी राखिये धड़े सुख दोग आले हरी नी निचावडे सुख दोग आले हरी यूड़े सुख दोग आले हरे नाम वाले हरी सुख दोग आले हरी इस विपती राखिये पाले हरी